ओके, नमस्कार दोस्तों, स्वागत एक बार फिर से आप सभी का adda247 में। जी मेरा नाम शुभम श्रीवास्तव है। हम जुड़ चुके हैं आज एक बहुत ही अमेजिंग से सेशन में जिसका नाम है complete syllogism in one shot, right. आप देखते होंगे कि बहुत सारी क्लासेस आप सभी लोग को हमारे द्वारा मिल रही होती हैं और वो जो क्लासेस होती हैं, ठीक है, तो वो आपके प्रैक्टिस के लिए हम यूट्यूब में कर रहे होते हैं, ठीक है। मैक्सिमम टाइम आप सभी लोग के लिए इनिशिएटिव लिया गया है कि हम एक ऐसी क्लास लेकर के आए जहां पर आपको कंप्लीट कंसेप्चुअल बेस्ड तैयारी कराई जाए। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जल्दी से बता दीजिए कि मेरी आवाज आप सभी तक पहुंच रही है बेहतर तरीके से, वीडियो क्लियर दिख रहा है, तो हम शुरू करें आज के हमारे इस जबरदस्त सेशन को। और आप सभी को पता है कि syllogism एक ऐसा टॉपिक है जो कि हर एक एग्जाम का पार्ट बनता है, चाहे वो प्रीलिम्स हो या फिर मेंस। अगर कंसेप्चुअल पार्ट से आप अगर स्ट्रांग हैं, आप कंसेप्चुअल एंड से अगर स्ट्रांग हैं, तो आप सिलॉग में जो समस्या आती है, मैंने मैक्सिमम लोगों को देखा है आ, बोल रहे होते हैं कि सर आ, पांच क्वेश्चन तो आते हैं सर एग्जाम में, तीन सही होते हैं, कभी दो सही होते हैं, सर ये गलत हो कहाँ रहा है टॉपिक है, सर ये गलत हो कहाँ रहा है। तो भाई बात तो बिल्कुल लाजमी सी है यार कि जब तक कंसेप्ट पार्ट पे हम स्ट्रांग नहीं होंगे, दो चार केसेस को पढ़ करके हम ये बोलने लगे कि सिलॉग तो मेरा यहां पर क्या स्ट्रेंथ है, और जब वही स्ट्रेंथ वीकनेस में दिखने लगती है तो लगता है कहां कमी रह गई। तो सबसे पहले आज की सेशन को शुरू करने से पहले मैं बोलूंगा कि जो लोग अभी तक सिलॉग नहीं पढ़े हैं या फिर जो लोग syllogism ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, आज दोनों लोग जुड़ेगा। आज आप सभी को डेप्थ नॉलेज दूंगा इस syllogism की और टॉपिक खत्म करूंगा। ये बात याद रखिएगा। खाना पीना आप खा चुके होंगे, जुड़ जाइए, बैठ जाइए, एक रजिस्टर ले लीजिए, पेन ले लीजिए और बस कंसंट्रेट करते रहिए आज के इस पर्टिकुलर सेशन की ओर, ठीक है ना। गुजारिश रहेगी बस सेशन को स्टार्ट करते ही जितने लोग यहाँ पर जुड़े हुए हैं सारे सारे लोग यहाँ पर सेशन को प्लीज एक बार थम्स अप दिखा दीजिए, क्योंकि इतनी रात है ना, इतनी रात आप सभी लोग के बीच में यहाँ पर मैं जुड़ा हुआ हूं, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं यहां पर आप सभी लोग को भी यहां पर तपस्या त्याग करना तो बनता है बॉस, ठीक है। सबसे पहले कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए जिसने जो syllogism के कंसेप्ट को इससे पहले पढ़ चुका है वो लिख देगा वन, और जिसने अच्छे से नहीं पढ़ा है या नहीं पढ़ा है वो लिख देगा यहां पर टू मेरे भाई, ठीक है। जो पढ़ चुका है वो वन लिखेगा, जो नहीं पढ़ा है या फिर थोड़ा कमजोर है उसमें तो एक बार वो टू लिख देगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं आगे की तरफ। हम लोग यहाँ पर श्री गणेश करते हैं हमारे आज के इस सेशन का मेरे भाई, ठीक है। सबसे पहले पूछना चाहूंगा कि syllogism कैसा पढ़ना चाहते हो, है ना।
डेप्थ में पढ़ना चाहते हो जिससे कि आप आ, किसी भी एक प्रश्न में ना अटके, जो कि मेंस तक भी साथ दे, या फिर आप यहाँ पर आ, ऐसा पढ़ना चाहते हो गुरुजी दो चार टेक्निक दे दीजिए बस हो गया काम हमारा, नहीं, जैसे भी आप चाहते हो एक बार जल्दी से चैट बॉक्स में लिख देंगे, बता देंगे कि किस प्रकार का सिलॉग मुझसे पढ़ना चाहते हो, ठीक है ना। अगर डेप्थ में पढ़ना चाहते हो तो मेरी गारंटी और वारंटी दोनों है मेरे भाई कि आप किसी भी एग्जाम में बैठे हो, किसी भी एग्जाम का मतलब चाहे आपका बैंक हो, रेलवे एसएससी, आपका मैट, कैट, जैट, किसी भी एग्जाम में बैठे हो, आप किसी भी क्वेश्चन को गलत नहीं करेंगे, ये मेरा वादा है आप सभी लोगों से मेरे भाई, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं, अपना काम आप लोग करते रहिएगा, ठीक है ना। चलिए आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं बात करता हूं syllogism, ठीक है ना, न्याय निगमन, ठीक है। स्टेटमेंट आपको दिए होते हैं और कंक्लूजन आपको निकालने होते हैं, ठीक है। किसी भी स्टेटमेंट के बिहाफ में स्टेटमेंट आपके क्या हो सकते हैं समझिएगा, एक स्टेटमेंट, दो स्टेटमेंट, तीन स्टेटमेंट, चार स्टेटमेंट, ठीक है ना। कंक्लूजन की बात अगर करी जाए तो कंक्लूजन यहां पर कम से कम यहां पर दो तो होते ही हैं, ठीक है ना। और अगर पीओ लेवल के एग्जाम की बात करी जाए तो तीन या चार भी हो सकते हैं, ठीक है। कभी भी किसी भी कंक्लूजन को अगर हम कंक्लूड करते हैं तो किससे यहां पर कंपेयर करते हैं, हमेशा याद रखना स्टेटमेंट से कंपेयर करते हैं, क्लियर से स्टेटमेंट से कंपैरिजन करते हैं, और स्टेटमेंट जो भी जवाब देता है हम वही यहां पर देख करके सही या फिर गलत चुनाव करते हैं। तो चलिए आगे की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। syllogism को यहां पर किस मेथड से सॉल्व करना है, syllogism को यहां पर किस मेथड से सॉल्व करना है। देखो द बेस्ट मेथड, जो एक सबसे बढ़िया सबसे सटीक मेथड होता है जहां पर गलती होने का चांस है ही नहीं। हवा में सिलॉग नहीं करना है, वो हवाबाजी कहलाती है, क्लियर है। हवा में स्लॉग नहीं करना, हवाबाजी कहलाती है, क्योंकि वहां पर ये होता है पांच में से चार तो सही करा है लेकिन एक गलत करा है, तो उससे बचना है, ठीक है। आ जाओ भैया, तो syllogism को आप और हम सॉल्व करेंगे वेन डायग्राम मेथड। किससे सॉल्व करेंगे? वेन डायग्राम मेथड से, ठीक है ना। ये एक परफेक्ट मेथड होता है जहां आप डायग्राम को एनालाइज करके कंक्लूड करते हो। अगर आपने सही वेन डायग्राम पढ़ा है, सही से कंसेप्ट को समझा है, तो आप गलती नहीं करोगे। तो होता क्या है दरअसल कि आप लोग सीधे syllogism में आते हैं, सीधे all some some not no में पहुंच जाते हैं, उनकी कंडीशंस को सॉल्व करना शुरू कर देते हैं। लेकिन मैं आपको सिखाऊंगा कि वेन डायग्राम कैसे आया। वेन डायग्राम को मैं समझाऊंगा आखिरकार वो ऑल का हो या सम का हो या सम नॉट का हो या फिर नो का हो। तैयार है सारे लोग? सारे लोग तैयार है? एक बार जल्दी से अंगूठा दिखा दीजिए सर हम तैयार है। एक बार जल्दी से अंगूठा दिखा दीजिए हम तैयार हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के हमारे सेशन में, आगे की तरफ हम बढ़ते हैं, ठीक है ना। तो चलिए syllogism में बेसिकली अगर हम बात करें तो अगर प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो डायरेक्ट syllogism देखने को मिलता है, जहां पर स्टेटमेंट दिया होता है, कंक्लूजन्स दिए होते हैं, आपको बताना होता है कौन सा फॉलो कर रहा है कौन सा फॉलो नहीं कर रहा है।
इसके अलावा आपको अगर देखा जाए मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो आपको यही जो आपका एक सिंपल सिलॉग होता है स्टेटमेंट के बिहाफ पे कंक्लूजन को निकालना, उसके लिए चार कंडीशंस भी देखी जाती हैं। पहली कंडीशन कि भाई इन कंक्लूजन को लॉजिकली फॉलो बताओ कौन कर रहा है, राइट, कौन सा कंक्लूजन आपका लॉजिकली फॉलो हो रहा है। दूसरा कंडीशन डेफिनेटली फॉलो कौन सा हो रहा है। तीसरा आपका डज नॉट लॉजिकल फॉलो, कौन सा फॉलो नहीं कर रहा है। और चौथा होता है डेफिनेटली डज नॉट फॉलो। ये चार जो कंडीशंस होती है, में से जो पहली वाली कंडीशन है लॉजिकली फॉलो, ये ही मैक्सिमम टाइम पूछी जा रही होती है आपकी परीक्षाओं में। लेकिन वो जो बची हुई तीन है उनका यूज देखा गया कई बार मेंस के परीक्षाओं में होता आया है, ठीक है ना। उसके बाद फिर आता है यहां पर क्या, पहला तो आपका हो गया यहां पर क्या, डायरेक्ट सिलॉक्स, पहला क्या हो गया डायरेक्ट सिलॉक्स, ठीक है ना। दूसरा जो होता है वो होता है आपका, आपने देखा होगा रिवर्स सिलॉग। क्या होता है रिवर्स। ये रिवर्स सिलॉग याद रखिएगा, अगर आप सही करना चाहते हैं तो आपको बेसिक जानना बहुत जरूरी है, बेसिक चीज आपको आनी चाहिए। Is that clear? Third जो चीज आपकी बन जाती है वो क्या बन जाती है, विच इज कॉल्ड आपका कोडेड सिलॉग। क्या होता है कोडेड syllogism. क्या होता है कोडेड syllogism, राइट, जो कि मेंस का पार्ट होता है। चौथा जो आपका होता है इसे एक्स वाई पैटर्न सिलॉग्स बोलते हैं, जहां पर आपको कॉलम बेस्ड यहां पर देखने को मिलता है कंटेंट, ठीक है ना, कॉलम बेस्ड, ठीक है। स्टेटमेंट में एक्स एक मिसिंग होता है और कंक्लूजन में वाई एक मिसिंग होता है, और कॉलम होता है जहां पर पांच विकल्प होते हैं जिसमें एक्स और वाई, एक्स और वाई दिया होता है, ठीक है ना। तो ये जितने भी आपके मेंस लेवल या बड़े लेवल के हैं वो आपके किससे गुजरते हैं, बेसिक कंसेप्ट्स अगर आपको आते हैं, अगर अच्छे से आते हैं, तो ये सब क्या है, cake walk for you all. Okay, तो चलिए हम बढ़ते हैं बेसिक को सीखने के लिए, क्योंकि ये आपका syllogism ऐसा syllogism है, मैं यहाँ पर बिल्कुल तह से शुरुआत कर रहा हूं, बिल्कुल बेसिक से शुरुआत कर रहा हूं, ठीक है बेटा। प्रॉपर नोट्स बना लेना आप लोग। सबसे पहले चलते हैं syllogism में यूज होने वाले यहाँ पर की कंडीशंस कौन कौन सी होती हैं। बेसिक जो कंडीशंस होती हैं जिसे हम यहाँ पर बोलते हैं all, some, some not and no, ये बेसिक कंडीशंस होती हैं। इसी पर निर्भर होता है आपका क्वेश्चन, आपका प्रश्न, राइट। जिसमें आप देखते होगे अगर बात की जाए यहां पर ऑल की, तो ऑल का डायग्राम आप लोग कैसे जानते हो, ऐसे जानते हो, कह दिया गया ऑल ए आर बी, आप लोग ऐसे ही जानते हो, बोलो हाँ है ना, ऐसे ही तो जानते होगे। अगर कह दिया जाए यहां पर क्या सम ए आर बी, तो कैसे जानते हो, ऐसे जानते हो सम ए आर बी। अगर कह दिया जाए सम ए आर नॉट बी, तो कैसे जानते हो भाई, कुछ ए यहां पर बी का हिस्सा नहीं है, ऐसे जानते हैं, और कोई भी ए बी नहीं है, आप ऐसे जानते हो, ठीक है ना। इनके डायग्राम्स हर एक व्यक्ति के दिमाग में तुरंत दौड़ने लगते हैं जब हम नाम लेते हैं ऑल, तो तुरंत बोलते हैं ऑल का डायग्राम ऐसा बनेगा, सम, सम का डायग्राम ऐसा बनेगा, सम नॉट का डायग्राम ऐसा बनेगा। इज दैट क्लियर? ये चीजें दिमाग में आ जाती है। तो ये बेसिक आपके कुछ पर्टिकुलर यहाँ पर आ, कहते हैं कंडीशंस है जो कि आपको आनी चाहिए और हम इस पर डिस्कशन जरूर करेंगे।
अलावा इसके जब आप बेसिक ये चार चीजें पढ़ लेते हो अलग अलग, फिर कंबाइन करने लगते हो, फिर इसमें जुड़ जाती है क्या, पॉसिबिलिटीज। इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपके पांच में से कम से कम दो तो पूछे जाते ही जाते हैं, ठीक है ना। फिर आता है, फिर जुड़ता है आपका यहाँ पर क्या, आइदर और, फिर जुड़ता है ओनली, फिर जुड़ता है ओनली फ्यू। ये चार चीजें जो विशेष हैं ये आपके पर्टिकुलर syllogism में देखने को मिलती हैं, जो कि ट्रेंड में है। पहले आपका ये होता था, ये और ये होता था, अब ये चीज यहां पर जो जुड़ी है ये आपके एग्जाम में देखने को मिलता ही मिलता है, ओनली फ्यू हो या फिर ओनली हो, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं हम आगे की तरफ। सबसे पहले ऑल, सम, सम नॉट और नो को क्या हम कुछ और शब्दों से भी जानते हैं क्या? क्या अगर हमको इनकी जगह कोई और वर्ड्स अगर मिल गए हमारे एग्जामिनेशन में तो वो क्या हो सकते हैं? आइए एक बार बात करते हैं, ठीक है बच्चों। हाँ, कुछ लोग बोल रहे हैं ओनली वो कटप्पा, बिल्कुल कटप्पा बोलते हैं उसको, ठीक है। सबसे पहले समझिएगा यहां पर जो आपके स्टेटमेंट है, कंक्लूजन है, दो टाइप के होते हैं, all some positive, no and some not, यहां पर क्या नेगेटिव, ठीक है। अब क्या हम in all some, some not, no को क्या कुछ और शब्दों से भी यहां पर रख सकते हैं, देख सकते हैं? जी हाँ, ऑल आप देखिए यहां पर each, every, only, hundred percent, any, is that clear? अगर ये शब्द आ गए स्टेटमेंट में तो ये आपका रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं ऑल। क्या रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं? ऑल रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं, ठीक है ना बच्चों। अगर बात करें हम लोग यहां पर सम की, तो यहां पर क्या सम के लिए क्या क्या यूज होता है? जनरली 0.1% से लेकर 99.9%, 100% बता रहा हूं कि ये जो चीज है ना 0.1% से लेकर 99.9% तक, इस कंसेप्ट को कितने ऐसे लोग होंगे जो यहां पर अच्छे से नहीं जानते होंगे, जिसका मैं आज जिक्र आपके सामने करूंगा, ठीक है ना। फिर आता है यहां पर क्या मिनिमम, फिर आता है क्या मैक्सिमम, फिर आता है सेंचुरी, फिर आता है ऑलमोस्ट, अधिक से अधिक, few, a few, many, mostly. ये जितने भी टर्मोलॉजीज हैं ये सारे के सारे टर्मोलॉजीज सम की जगह पर यूज किए जा सकते हैं मेरे भाई। Is that clear? कोई डाउट किसी को, किसी प्रकार का कोई डाउट है क्या? एक बार मेरे को बता सकते हो किसी प्रकार का कोई डाउट है? These are keywords, right. अब बात करते हैं यहाँ पे कि सर बोलेंगे कि यार सर मैक्सिमम सम के लिए यूज होता है क्या? अरे सर वो तो ऑल होता है। नहीं भाई, मैक्सिमम आपका आ, क्या क्या होता है यहाँ पर याद रखिएगा, जो मैक्सिमम होता है, आप इसको मैं आपको उदाहरण देता हूं, ठीक है। मैं कहता हूं कि जब हम किसी विंडो शॉपिंग में जाते हैं, ठीक है, तो हम वहां पर उससे पूछते हैं भैया जी कितना मैक्सिमम डिस्काउंट देंगे, तो वो क्या बोलता है, भैया दस परसेंट दे पाएंगे मैक्सिमम। बगल वाली दुकान पे चले, कॉम्पिटिटर वाले की दुकान, भाई साहब आप कितना देंगे, तो बोला हम तो पांच परसेंट ही मैक्सिमम दे पाएंगे। तो ये जो आपका मैक्सिमम है ये वेरी करता है सिचुएशन पर सिचुएशन, ठीक है ना, ये फिक्स नहीं कर सकते, दैट इज वाई गाइस. कुछ लोग कह रहे हैं सर सेंचुरी का मतलब तो सर होता है हंड्रेड मतलब ऑल, यही तो सोचते हो दिमाग में आता है ना। लेकिन सेंचुरी का आप आशय जो लगा रहे हैं वो हंड्रेड से लगा रहे हैं। याद रखिएगा एक बात बहुत अच्छी तरीके से, हंड्रेड का मतलब ऑल नहीं होता सर, हंड्रेड परसेंट का मतलब ऑल होता है। सेंचुरी को अगर देखूं मैं तो आप सभी लोग सेंचुरी को जानते होंगे, बखूबी आप अच्छे से जानते होंगे कि सन दो हज़ार जो है ये कैसा ईयर सेंचुरी है।
सन आपका 400 कैसा ईयर है, आपका सेंचुरी है। सन 800 कैसा है, आपका सेंचुरी। तो सेंचुरी ईयर कोई अंत ही नहीं है मेरे भाई, ठीक है ना। सेंचुरी आपका ऑल में नहीं, किसमें आता है, सम में आता है, क्योंकि सेंचुरी का मतलब आप 100 से समझ रहे हैं, लेकिन साहब ये 100 का मतलब ऑल नहीं होता, 100% जब है तब आप ऑल वहां पर बात कर रहे होंगे, ठीक है ना। डन, आगे की तरफ बढ़ा जाए। चलो भाई, अब यहां पर some not, hardly, seldom, scarcely. कई बार पीओ की परीक्षाओं में मेंस लेवल पे ऐसे शब्दों का यूज जो हुआ है, लोग देख के परेशानी करना क्या भाई, तो सेल्डम हो गया आपका, हार्डली, स्केर्सली ये होता है शायद ही, मतलब सम नॉट की जगह पर यूज होता है। क्लियर है बच्चों? नो का मतलब है यहां पर none, never, no one, all, not all, not all, not, zero percent. ये किसके लिए होता है बच्चों? यहां पर नो के लिए यूज होता है। क्लियर है? ये शब्दावली क्लियर है? अगर ऐसा कुछ आ जाएगा तो अब तो नहीं भटकेंगे, अब तो नहीं भूलेंगे, प्लीज स्क्रीनशॉट ले लीजिए उसका, ठीक है ना। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बाद में आराम से नोट्स वगैरह आप लोग बनाते रहिएगा। मैं वादा करता हूं कि इस डेढ़ से दो घंटे की क्लास में आज syllogism भी खत्म करूंगा और मैं ये कहला के तुमको भेजूंगा, वाओ सर मजा आ गया। जब तक तुम ये नहीं बोलोगे तब तक हम मानेंगे नहीं हमने सिलॉग्स पढ़ा है। और हमें पूरा विश्वास है कि आज आप लोग के लिए जो कंटेंट मैं लेकर के आया हूं, है ना, अक्सर आप लोग ऐप पे कंटेंट देखते होंगे, ठीक है ना, लेकिन आज आपको वाईटी में दे रहा हूं, पूरे हिंदुस्तान जिस जिस कोने में जहां जहां भी आप भेजना चाहें भेज सकते हैं मेरे भाई, ठीक है ना। चलिए बढ़ते हैं बच्चों, आगे की तरफ चलते हैं। यहां पर सबसे पहले बात करते हैं, एक आपसे एक प्रश्न पूछना चाहता हूं, पूछूं मैं, जवाब दोगे? चलो आ जाओ। ये जो आ, दो तरह की कंडीशंस होती हैं, एक होता है कोई भी चीज के लिए सर्टेन होना, यार इस चीज के लिए तो मैं निश्चित हूं, सर्टेन हूं, और एक चीज होती है यार मैं I am not certain, I am uncertain about this information, right. Certain क्या होता है? सर्टेन मतलब वन एंड ओनली रिजल्ट, जिस चीज के बारे में हम निश्चित हो। अनसर्टेन क्या होता है बाबू? अनसर्टेन होता है मोर देन वन रिजल्ट, एक से अधिक रिजल्ट हो सकते हैं, which is called uncertain, right. मैं पूछना चाहूंगा आप सभी से, थोड़ा सा आपका समय लूंगा, पूछूंगा, याद रखिएगा चैट बॉक्स में एक्टिव रहिएगा तभी सीख पाएंगे मेरे साथ मेरे भाई, ठीक है ना। आइए मैं पूछना चाहूंगा आपसे यहां पर कि चार कंडीशन होती है, एक होता है ऑल, एक होता है यहां पर क्या सम, एक होता है यहां पर क्या सम नॉट, और एक होता है यहां पर क्या नो। मेरा प्रश्न है, क्योंकि सिलॉग का जो जड़ है ना, जो रूट है ना, वो यही है जो मैं बताने जा रहा हूं। अगर इसका डिफरेंस आपने समझ लिया, इसको अगर सीख लिया, कसम गंगा मैया की, आप ऐसा कोई भी कंसेप्ट, कोई भी ऐसी पर्टिकुलर यहां पर क्वेश्चन नहीं है जो आप नहीं सॉल्व कर पाओ, ठीक है। आए चलो मैं पूछना चाहता हूं, सर्टेन का मतलब क्या होता है बच्चों? निश्चित। जब आप निश्चित होते हो किसी भी चीज के लिए, ठीक है, तो आप क्या बोलते हो? I am certain यार, मैं डेफिनेट हूं, मैं निश्चित श्योर हूं यार मैं। तो सर्टेन का मतलब क्या होता है? वन एंड ओनली। क्या बोलते हैं बच्चों? यहां पर बोलते हैं वन एंड ओनली रिजल्ट। क्या बोलते हैं? One and only result. लेकिन जब मैं श्योर नहीं होता हूं, जब मैं श्योर नहीं होता हूं तो मैं क्या बोलता हूं यहां पर?
मोर देन वन रिजल्ट। क्या बोलता हूं साहब यहां पर? मोर देन यहां पर one result, more than one result. क्या बोलता हूं? मोर देन वन रिजल्ट बोलता हूं ना, बोलो हाँ या ना, एक बार जल्दी से बोल दो हाँ या ना। चलो अब मेरा प्रश्न शुरू होता है यहां पर, सारे जितने भी लोग जुड़े हुए हैं, प्रश्न यह है कि इन चारों कंडीशन में से कौन सी कंडीशन सर्टेन है और कौन सी कंडीशन अनसर्टेन है। आपका समय शुरू होता है पंद्रह सेकंड का। अब चलिए बताइए, I am waiting, मैं वेट कर रहा हूं, पानी नहीं पी लूं आराम से, है ना। बने रहना है, बने रहना है, बने रहना है। जो बना रहेगा मैदान जीत के जाएगा। आज के जो डेढ़ घंटे दो घंटे होंगे ये तुम्हारे आने वाले सारे एग्जामिनेशन के syllogism को कवर करेंगे, ये वादा है शुभम सर का, ठीक है। चलो ओके, वेरी गुड। यहां पर हमारे जो पूर्व स्टूडेंट है वो भी जुड़े हुए हैं, हम देख रहे हैं यहाँ पे, है ना। तड़ाक से आंसर दे दिए, भड़ाक से आंसर दे दिए, ठीक है। आ जाओ बच्चों, जनरली यहां पर जो मैक्सिमम आंसर आएगा वो ये आएगा कि सर जो ऑल है वो सर्टेन है और जो नो है वो सर्टेन है। यही तो आएगा ना भाई, यही तो आंसर आएगा। ओके बच्चों, यहां पर समझना होगा कि ऑल और नो जो देखने में लगते हैं कि निश्चित है, सर्टेन है, लेकिन ऐसा नहीं है। क्यों बताना चाहूंगा, नो एक ऐसा पर्टिकुलर यहां पर कंसेप्ट है, नो एक ऐसी कंडीशन है जो सर्टेन होती है। बाकी मैं आपको बता दूं, बाकी मैं आपको बता दूं कि कोई भी कंडीशन सर्टेन नहीं है, ये सारी कंडीशन क्या है, अनसर्टेन होती है। ये बात याद रखना, ये बात याद रखना, ठीक है। चाहे वो ऑल हो, चाहे वो सम हो, चाहे सम नॉट हो, ये तीनों आपकी अनसर्टेन होती हैं। सर क्यों? सम को तो हमने मान लिया सर जी कि अगर सम के बारे में बोलूं, मैं बोल दूं इस बॉटल में कुछ पानी है, पूरा एग्जांपल लेके बैठा हूं तुम्हारे लिए, ठीक है ना। बहुत मजा आएगा, जो पेट में जो लोग होते हैं बहुत मजे लूटते हैं इस क्लास में हमारे, ठीक है ना। इस बॉटल में कुछ पानी है, सर क्या आप बता सकते हैं कितना पानी है? नहीं सर, सम का तो समझ में आता है सर कि इसके कई रिजल्ट हो सकते हैं, दस परसेंट, बीस परसेंट, तीस परसेंट। हे बोतल बताओ कितना पानी है, इज दैट क्लियर? अब देखो यहां पे सम नॉट, इस बोतल में कुछ पानी नहीं है साहब। अब आपसे पूछूं बताओ भैया इस बोतल में कितना पानी नहीं है, तो कुछ बोलेंगे सर दस परसेंट नहीं है, सर बीस परसेंट नहीं है, सर तीस परसेंट नहीं है। जिस भी प्रश्न का रिजल्ट वन एंड ओनली आ रहा हो वह होगा सर्टेन, मल्टीपल आंसर्स अगर आ रहे हो वो होगा अनसर्टेन। बोलो बोतल सही कह रहे हैं? देखो अब मैं तुमको देता हूं एग्जाम्पल, क्योंकि तुम्हें सदमा लगा है कि सर ऑल कैसे अनसर्टेन हो सकता है, तो मैं हूं ना, मैं बताता हूं, ठीक है बच्चों आ जाओ, मैं आगे की तरफ बढ़ूं, यहां बताता हूं बढ़िया साफ साफ, ठीक है ना। चलो बताता हूं, अगर मैं ऑल की तरफ जाता हूं, ठीक है, ऑल क्यों हमारा अनसर्टेन होता है, इसका मतलब कि सर ऑल में क्या एक से अधिक पॉसिबिलिटी देखी जा सकती है क्या? बोले हां सर देखी जा सकती है। क्या उस स्टेटमेंट के को किसी और भी डायग्राम में देखा जा सकता है? हां देखा जा सकता है, आओ सिखाते हैं।
यहां पर मैं कह दूं अगर कि ऑल ए आर बी, मेरी बात समझना, all A R B, is that clear? इसका जनरल हम लोग मतलब क्या समझते हैं? इसका जनरल मतलब हम लोग यहां पर समझते हैं बच्चों, इसका जनरल मतलब हम लोग यहां पर समझते हैं क्या? इसका जनरल मतलब हम लोग समझते हैं क्या कि सभी ए बी के अंदर है। क्या समझते हैं? हिंदी में लिखता हूं मैं, हिंदी मेरी अच्छी है ऐसा नहीं है। सभी ए बी के अंदर है, क्या समझते हैं? सभी ए बी के क्या है बच्चों? अंदर है, ठीक है ना, अंदर है, ठीक है ना, सभी ए बी के अंदर है। Is that clear? जब सभी ए बी के अंदर, यही समझते हैं ना हम लोग। लेकिन दरअसल होता क्या है बच्चों, ये इसका मायने है ही नहीं, इसका मायने ये है ही नहीं, सभी ए बी के अंदर है। ये तो डायग्राम दिमाग में आया तब हम बोल रहे हैं कि ऑल ए आर बी का मतलब सभी ए बी के अंदर है। और दरअसल मतलब क्या होता है इसका? इसका मतलब होता है कि सभी ए, क्या बोला इसने, सभी ए बी का हिस्सा है, ये बोलना सही होगा। सभी ए बी का हिस्सा है, ये बोलना सही होगा। बच्चों अब एक बात को समझना मेरी, ठीक है ना, बहुत प्यार से आपको बताने जा रहा हूं कि क्यों इसको अनसर्टेन बोला। मोर देन वन रिजल्ट होंगे तभी बोला। आ जाओ, होता क्या है, जनरली डायग्राम हम ऐसा बना देते हैं, कैसा, ऐसा, ऑल ए आर बी ऐसा बना दिया। और अब ये हमारी सोच हो गई कि ए हमेशा बी के अंदर होगा, ये हमारी सोच हो गई, बोलो हाँ या ना, यही तो सोच हो गई ना। ओके सर, ए और बी का जो एरिया है, जो वॉल्यूम है, क्या उसके बारे में तुमको पता चल गया था पहले? नहीं सर, पता तो नहीं चला था सर, ठीक है यार। ऐसा आप मान के चल रहे हो कि ए बी के अंदर ही है, लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है कि ए और बी का जो वॉल्यूम है इक्वल भी तो हो सकता है, इक्वल भी तो हो सकता है। Is that clear? बोलो, क्योंकि ए के बारे में ऑल ए आर बी, पूरा ए बी का हिस्सा है, तो ए का वॉल्यूम और बी का वॉल्यूम, राइट, ये भी क्या हो सकते हैं, बराबर भी तो हो सकते हैं। Is that clear? तो बच्चों यहां पर ए के पास माना कि ए के पास 100 एलिमेंट है, माना कि, और बी के पास भी कितने एलिमेंट है, 100 एलिमेंट है। 100 एलिमेंट बराबर हिस्सा इसके जगह इसके पास भी है और इसके पास भी है। अब कहता ऑल ए आर बी, तो डायग्राम हम कैसा ऐसा भी बना सकते हैं, मैंने ये नहीं बोला गलत है, लेकिन ये भी तो इस चीज की संभावना यहां पर जता रहा है कि यहां पर ए बी को ओवरलैप कर सकता है। बोलो भाई ना, जल्दी से एक बार बोल दो हाँ या फिर ना, जल्दी से बोलो बच्चों, हाँ या फिर ना, ठीक है, क्लियर है यहां तक? इसका मतलब क्या हुआ सर, जब हम इस स्टेटमेंट को यहां पर भी देख सकते हैं, ऑल ए आर बी हमारा यहां पर क्या ये पॉसिबल है, और ऑल ए आर बी को यहां भी देख सकते हैं, मतलब यहां पर क्या ये भी हमारा क्या है, पॉसिबल है। इसका मतलब जब हम अपने स्टेटमेंट को यहां और यहां देख सकते हैं, तो इसका मतलब more than one result for the all condition. आप जब किसी भी फेस्ट में जाते हो, किसी भी मेले में जाते हो, वो कहते हैं ना एक रिंग वाला गेम होता है, बहुत सारे आर्टिकल पड़े होते हैं, कहते हैं पांच के दिन, पांच के दिन, पांच के दिन, रिंग डालो, जो मिला वो तुम्हारा, यही होता है ना। अब हुआ क्या, बहुत सारे आर्टिकल्स वहां पर मैंने डाल दिए, ठीक है ना, बहुत सारे आर्टिकल वहां पर मैंने डाल दिए, और फिर वहां पर मैंने क्या किया, अपनी किस्मत आजमानी शुरू करी, ठीक है ना। मैंने रिंग को फेंका, रिंग जो था वो आ, पहली बार में इसके अंदर चला गया, ठीक है ना।
और मैंने जब रिंग फेंका तो यहाँ पर क्या इसको ओवरलैप कर लेगा, इसका मतलब क्या दोनों का साइज बराबर, तो ये भी तो पॉसिबल हो सकता है ना, तो ये और ये दोनों कंडीशन तो यहाँ पर ऑल की हो सकती है। बोलो हाँ या ना, जल्दी से बोलो हाँ या फिर ना, ठीक है। आज दूध का दूध और पानी का पानी होगा, ठीक है ना। जिसने कहीं से भी पढ़ा हो, किसी से भी पढ़ा हो, सारे टीचर्स का सम्मान करता हूं और जबरदस्त पढ़ाया होगा, लेकिन आज यहां से कुछ तुम अलग लेकर जाओगे, ये मेरा वादा है। आज के बाद तुम्हारे पांच में से पांचों सही होंगे, ये मेरी जिम्मेदारी है, ठीक है ना। तो ये जो ऑल हुआ उसको कहां कहां पे देख पा रहे हैं, यहां भी और यहां भी। रीजन कि ए और बी का एरिया हमको डेफिनेट पता नहीं है, that is why ये बराबर भी तो हो सकते हैं, पूरा ए बी के अंदर ऐसे भी हो सकता है, पूरा ए बी यहां पर संभावना में ऐसे भी हो सकता है। This is also possible, this is also possible. अब इसका मैं एक प्रूफ और देता हूं, एक प्रूफ इसका और देता हूं, ठीक है। चलते हैं पीछे एक बार, इसका प्रूफ ऐसे देता हूं, ठीक है। मैंने क्या बोला कि जिस भी कंडीशन के लिए वन एंड ओनली रिजल्ट सबका बराबर हो जाएगा, जब आप सभी के आंसर्स एक जैसे हो जाएंगे वो आपका क्या होगा, सर्टेन, और जिसके लिए आपके रिजल्ट अलग अलग होंगे वो होगा अनसर्टेन। जैसे से सपोज इसको पकड़ते ऑल, मान लीजिए घर है, मैंने आपको यहां पर बोला, मैंने आपको बोला कि यार आज जो है मेरी कॉलोनी में घुसते साथ जो दूसरा घर है उसमें आज सारे लोग हैं। मैं अगर कहूं कि उस कॉलोनी, उस घर में सारे लोग हैं, तो आपका जवाब क्या होगा बताओ, आपका जवाब क्या होगा लिखो। आपका जवाब हो सकता है सर पांच होंगे, सर तीन होंगे, सर दो होंगे, सर यहां पर छह होंगे, सर यहां पर आठ होंगे। बोलो भाई ना, मल्टीपल आंसर्स हो सकते हैं ना, क्यों? Because we are not sure यार, हमको कैपेसिटी पता नहीं है। Is that clear? तो यहां पर पांच भी हो सकते हैं, तीन भी हो सकते हैं, दो भी हो सकते हैं, छह और आठ भी हो सकते हैं इस घर में। Is that clear? तो यहां पर क्या हो, मल्टीपल आंसर्स। अब मैं करता हूं यहां पे सम। मान लीजिए ये घर है और मैंने कह दिया मेरे भाई कि आज इस घर में, मोहल्ले में जैसे आप इंटर करते हैं मेरी गली में, तीसरे नंबर के घर में आज कुछ लोग हैं इस घर में, तो क्या मुझे बता सकते हो कितने लोग हैं घर में, नंबर दे सकते हो? तो आप क्या बोलोगे सर एक दो, कुछ लोग बोलेंगे तीन। क्या एग्जैक्ट सारे लोग एक ही बोलेंगे? नहीं सर, नहीं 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 नहीं, multiple answers, multiple answers. Is that clear? इसमें आ जाइए सब नॉट पे। सब नॉट में यहां पर मैंने बोल दिया भाई आज इस मकान में कुछ लोग नहीं हैं, क्या बता सकते हो कितने लोग नहीं है? सर एक भी हो सकता है, दो भी हो सकता है, तीन भी हो सकता है, चार भी हो सकता है। अब जो मेरा अगला प्रश्न आ रहा है वहां पर सारे के सारे लोगों का आंसर नो के लिए क्या होगा? एक जैसा होगा। क्या होगा बच्चों? एक जैसा होगा। मैंने कहा कि आज इस मकान में, इस घर में कोई भी नहीं है। आप सभी का आंसर क्या आएगा? सबका आंसर आएगा बच्चों यहां पर क्या? जीरो। सबका आंसर आएगा यहां पर जीरो। तो यहां पर क्या हुआ? नो के लिए one and only answer, no, one and only answer. That is why यहां पर आपका ये क्या हो जाएगा? सर्टेन। बाकी यहां पर मल्टीपल आंसर्स, तो ये क्या हो जाएंगे आपके? अनसर्टेन। I hope कि आप इस चीज को बहुत अच्छी तरीके से दिमाग में फिट कर पाए होंगे।
ये सिलॉग कहीं ना कहीं जो पढ़ रहे हैं उनको पेशेंस रख के पढ़ना होगा, ठीक है ना। ये हवा हवाई वाला सिलॉग नहीं है कि एक घंटे में खत्म। हाँ हाँ गुरुजी बहुत मजा आया, गुरुजी ने बहुत हंसाया, ये भी एग्जाम्पल दिया, वो भी एग्जाम्पल दिया, गुप्ता जी दिया, सर अबे काहे गुप्ता, काहे काहे बीच में ले आते हो उनको हर बार में, काहे उनको बीच में ले आते हो? अरे आइए ना, फैक्ट पे बात करते हैं, लॉजिक पे बात करते हैं, ठीक है ना बच्चों। तो यहाँ पर आपको पता चल गया क्यों ऐसा होता है, ठीक है ना। आगे की तरफ बढ़ते हैं। जब आगे की तरफ हम लोग यहाँ पर बढ़ते हैं तो हमने देखा ऑल के लिए यहाँ पर ये तो हमारा स्टैंडर्ड हम लोग डायग्राम देखते ही हैं, लेकिन ये जो आपका एक स्टेटमेंट है वो इसमें भी हम देख सकते हैं, मतलब पॉसिबल है, मतलब क्या है, पॉसिबल है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये सुदर्शन चक्र होता है, ये क्या होता है, सुदर्शन चक्र होता है। आपको आगे अभी पता चलेगा, बहुत सारे लोग जब आपको यहां पर बोलते हैं कि ऐसा होता है तो क्यों होता है, ये उसका पर्दाफाश करेगा ये वाला डायग्राम ऑल की कंडीशंस में। Is that clear? हम अब आगे की तरफ बढ़ रहे हैं, ठीक है। अब हम आगे की तरफ बढ़ रहे हैं, ठीक है ना। चलिए अब हम बढ़ते हैं किसकी तरफ, यहां पर सम को समझते हैं, ठीक है। क्या बढ़ते हैं, सम को समझते हैं, ठीक है, सम को समझते हैं, ठीक है। सम के लिए आते हैं। सम की डेफिनेशन क्या होती है ये तो हमने समझ लिया। ऑल हमारा क्या, ये आपका स्टैंडर्ड और ये हमारा possible diagram. Is that clear? ये तो समझ लिया। अब हम चलते हैं यहां पर किसकी तरफ, सम को समझने, ठीक है। सम कैसा है, अनसर्टेन है, ठीक है। अब सम की परिभाषा क्या होती है, सम की परिभाषा क्या होती है पहले वो समझना बच्चों। सम की परिभाषा होती है, मान लीजिए ये ए है और मान लीजिए ये बी है, ठीक है ना। दोनों के पास 100 एलिमेंट का स्पेस है, ठीक है ना, इसके पास भी और इसके पास भी। अगर ए और बी के बीच के सम का रिलेशन दिखाना है तो क्या करना होगा, परिभाषा कहती है, डेफिनेशन कहती है कि ए का उन 100 एलिमेंट में से अगर एक एलिमेंट भी अगर इससे क्या करेगा, यहां पर अटैच हो जाएगा, इससे रिलेट कर लेगा, तो वो क्या बन जाएगा सर जी, वो बन जाएगा सम का कंडीशन। तो सम कंडीशन दिखाने के लिए मैं बोल दूं आप सभी लोगों से कि दिखाना है कि इस बॉटल में कुछ पानी है, उसकी कंडीशन क्या हो सकती है, कम से कम कितना बूंद पानी होना चाहिए, कम से कम एक होना चाहिए ना। तो बच्चों यहां पर समझना, ये पेड क्लास नहीं है, ये आपकी आ, आ, क्या बोलते हैं वाईटी क्लास है बेटा, ठीक है। मैंने कह दिया कि ए और बी के बीच सम का रिलेशन दिखाना तो कम से कम एक व्यक्ति ए के घर का बी के घर से यहां पर रिलेट होना चाहिए। तो यहां पर क्या है, कम से कम क्या है, एटलीस्ट। क्या है बच्चों, एटलीस्ट। सम की कंडीशन दिखाने के लिए एटलीस्ट क्या, एक एलिमेंट ए का बी में जाना चाहिए, तभी क्या बनेगा, सम का केस। आपने पढ़ा होगा कई बार कि एटलीस्ट वन पर्सन है ना, तो आप उसके लिए क्या करते हो, मैक्सिमम तक जाते हो। कभी भी एटलीस्ट जब वर्ड का यूज होता है तो आप उसको कहां तक लेकर जाते हो, मैक्सिमम पर, मैक्सिमम तक, ठीक है ना। Is that clear? तो गाइज यहां पर आप अगर एटलीस्ट वन देख रहे हो तो मैक्सिमम कितना हो सकता है, जितनी कैपेसिटी है इसके पास, जितनी कैपेसिटी है। तो इनके पास कैपेसिटी कितनी की है, 100 की है ना, तो मैक्सिमम कैपेसिटी कितनी की हो गया, 100 की होगी। इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब ये हो गया कि सर एटलीस्ट एक एलिमेंट जब इससे साझा करेगा तो आपका बन जाएगा सम, लेकिन मैक्सिमम कितना हो सकता है, हो शब्द पर गौर करना, हो सकता है, है नहीं, हो सकता है। तो भैया यहां पर पूरा, यहां पर पूरा, जिसे हम लोग यहां पर क्या बोल देंगे, ऑल, जिसे हम पूरा क्या बोल देंगे, ऑल, मतलब क्या, ए बराबर बी भी पॉसिबल है, और ऑल ए यहां पर क्या बी में भी आपका ये वाला स्टेटमेंट देखो एग्जिस्टेंस दिखा रहा है, ऑल बी आर ए में भी आपका ये स्टेटमेंट एग्जिस्टेंस दिखा रहा है। इसका मतलब सम का स्टैंडर्ड डायग्राम तो यही बनेगा, लेकिन अगर बात की जाए इसके पॉसिबल, इसकी पॉसिबिलिटी कहां कहां है, कहां कहां पर देखा जा रहा है, देखो सम ए आर बी, देखो इसमें देखा जा रहा है, जब पूरा ए बी है तो कुछ तो हो गया होगा, यहां देखो जब A is equal to B है तो कुछ ए तो बी हो गई होगा, जब ऑल बी आर ए है तो ए का कुछ पार्ट बी में हो गई होगा। ये क्या है, पॉसिबल केसेस है। क्या है ये, पॉसिबल केसेस हैं। क्या बोला मैंने, एटलीस्ट अगर एक व्यक्ति इनके घर जाता है दावत खाने तो मैक्सिमम कितने जा सकते हैं, जितने यहां पर हैं। ये क्या है, पॉसिबल है, डेफिनेट नहीं है। क्या है, पॉसिबल है, डेफिनेट नहीं है। कई बार आपने देखा होगा, लेकिन आपको इतने सारे डायग्राम याद नहीं रखने, केवल एक चीज आपको याद रखनी है, which is बीच वाला ये A is equals to B, बस ये वाला काम खत्म। क्या पॉसिबल डायग्राम है, क्योंकि हर वह पॉसिबल डायग्राम होगा जो अनसर्टेन कंडीशन होगी, और हर वह पॉसिबल डायग्राम आपका पॉसिबल होगा जिसमें स्टेटमेंट एग्जिस्ट कर रहा होगा, जैसे कि यहां पर कर रहा है क्या, सम ए आर बी, जी हां बिल्कुल कर रहा है। ये छोटे छोटे पॉइंट है जो आपको नहीं पढ़ाए जाते, सीधे आ जाते हैं कि आओ बेटा ऑल का केस पढ़ेंगे, आओ बेटा सम का केस पढ़ेंगे, ये सब तेल लेने चले जाते हैं। नहीं, ऐसे करें, ऐसा नहीं करने का, ठीक है, ऐसा नहीं करने का। ओके डन, क्लियर है, डन क्लियर है, ऑल समझ गए, सम समझ गए। अब हम चलते हैं आगे की तरफ, ठीक है ना। अब चलते हैं सम नॉट की तरफ, ठीक है। सम की परिभाषा किसी ने नहीं पढ़ी होगी। सम का मतलब कम से कम एक व्यक्ति का आना जाना है अगर, वो सम का केस कहलाएगा। मैक्सिमम जितने उस घर के सब आ सकते हैं। ऐसे समझो जैसे कि मेरे यहाँ जन्मदिन था बेटी का, ठीक है ना, मेरे यहाँ मेरी बेटी का जन्मदिन था नौ अक्टूबर को, ठीक है। तो मैंने कहा कि यार उनके घर निमंत्रण दे दो यार, है ना, मिश्रा जी के यहाँ, मिश्रा जी के यहाँ निमंत्रण दे दो। तो फिर हुआ क्या, तो जब हिसाब लगाया गया कि यार कम से कम उनके यहाँ एक आदमी तो आएगा ही आएगा, है ना। तो मैंने कहा मैक्सिमम फिर कितने आ सकते हैं, बोले जितने उतने आ सकते हैं। मान लो किसी के यहाँ तुम बलुआ देने गए, तुमने कहा भाई साहब हमारी बेटी का जन्मदिन है और आप लोग जरूर आइएगा, ठीक है ना, निमंत्रण में आप लोग जरूर आइएगा। तो अब मैं टेंशन में, मैंने कहा भाई एटलीस्ट कितने लोग आ सकते हैं इसके यहाँ से, कम से कम एक तो आएगा यार, मेरा व्यवहार इतना तो है। मैंने कहा मैक्सिमम अगर इनका मूड सर तो कितने आ सकते हैं, पूरे के पूरे आ सकते हैं। बोलो इसे समझे, बोलो ये बात भेजे में घुसी, घुस गई होगी, इज दैट क्लियर, ठीक है ना, ठीक है, ठीक है, चलो आ जाओ। अब यहां पर।
ये आप मत सोचना कि सम के केस में 100% सही है, सही नहीं हुआ, ये पॉसिबिलिटी दिखा रहा है कि ये इसमें एग्जिस्ट कर रहा है, ये अपना हिस्सा इसमें रखता है, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। कुछ लोग होंगे दिमाग लगा लेंगे, दिखा क्या है यहां पर, ये नहीं पढ़ेंगे, बस दिमाग लगा लेंगे ये कैसे हो गया, है ना, पॉसिबल है। बच्चों यहां पर देखो some A are not B, इसका मतलब क्या हुआ कि ए के घर के कुछ लोग बी के घर दावत खाने नहीं गए, नहीं जाते हैं। Is that clear? नहीं जाते हैं। तो यहां पर क्या हुआ, वो सम था तो हमने एटलीस्ट वन देखा कि जा सकता है, और ये क्या है, सम नॉट है, उसी का उल्टा। तो इसकी डेफिनेशन क्या हुई, इसकी डेफिनेशन हुई कि एटलीस्ट, क्या डेफिनेशन हुई, एटलीस्ट एक व्यक्ति ऐसा जरूर होगा, एक व्यक्ति ऐसा जरूर होगा जो ए के घर का बी के घर में नहीं जाएगा। इसी के वाइस वर्सा, इसमें एटलीस्ट एक जाएगा चूंकि सम है, सम है, और इसमें सम नॉट है, तो कम से कम एक ऐसा व्यक्ति होगा जो घर में नहीं जाएगा। वॉल्यूम कितने का है, 100 और 100, ठीक है ना। तो मैक्सिमम कितने ऐसे हो सकते हैं जो ना जाए, तो बोला जितने उसमें हैं उतने पूरे, ठीक है ना, 100 नॉट, इसका मतलब क्या, पूरे का पूरे नहीं, मतलब क्या ये बन गया कि कुछ लोग ए के घर से some A are not B, B के घर नहीं जाते। डायग्राम क्या बन गया, ये बन गया। लेकिन इसका जो पॉसिबल डायग्राम बना वो क्या बना, ये बना। क्या बना, ये बना, क्योंकि 100 नॉट मतलब कि पूरा का पूरा व्यक्ति नहीं जाएगा, मतलब क्या हुआ, नो। क्या हो गया यहां पर, नो। तो गाइस ये इसका जो पॉसिबल डायग्राम बना सम नॉट का, वो आप देखो ये बनेगा, ये बात याद रखिएगा। और ये देखो इस पे एग्जिस्ट कर रहा है, कैसे, जब कुछ ए बी नहीं है, ये कहता है कोई भी हिस्सा ए का बी में नहीं है। जब कोई भी हिस्सा ए का बी में नहीं है तो ये वाली बात तो इसमें एग्जिस्ट होगी ना, ये बात तो इसमें फॉलो होगी ना। Is that clear? तो आप बोलेंगे यस सर होगी। क्लियर है? क्या बोलेंगे, होगी। सर वो चीज दे रहा हूं, सर वो चीज दे रहा हूं जो सच में कोई भी किसी प्रकार का डाउट नहीं रखेगी। बस आपको मुझे आधा घंटा स्टार्टिंग में देना है, उसके बाद तुम लोग खेलोगे, और जब तक ये नहीं बोलोगे वाह मजा आ गया, तब तक मैं मानूंगा नहीं मैंने आज कुछ दिया आपको। ट्रस्ट मी, मेरे ऊपर ट्रस्ट करो, ठीक है ना। डन, क्लियर है? बढ़ू मैं आगे की तरफ, चलो ये हो गया। अब देखो, अब ये आता है नो, जो कि क्या होता है, सर्टेन, जो कि क्या होता है, निश्चित। सर्टेन का मतलब क्या होता है, वन एंड ओनली रिजल्ट। क्या होता है, वन एंड ओनली रिजल्ट, ठीक है ना। अब यहां पर कहा गया नो ए आर बी, मतलब ए का बी से कोई भी लेना देना नहीं है, मतलब क्या बन गया, ये बन गया। और इसका कोई भी, इसको कहीं और देखा नहीं जा सकता, मतलब इसकी कोई भी पॉसिबल सिचुएशन नहीं हो सकती है, कोई भी डायग्राम नहीं आ सकता जो इस पे यहां पर एग्जिस्ट कराए सिवाय इसके, सिवाय इसके, सिवाय इसके। बोलो मजा आया?
Is that clear? समझ में आ गया? तो ये होता है यहां पर कि सर जी यही चीज वेन डायग्राम हमको नहीं पढ़ाई जाती है, ये वाली नहीं पढ़ाई जाती है और हम लोग को वहां पर खेला जाता है, खेलो, है ना, बचा हुआ स्पेस है और ये बचा हुआ पार्ट है उसमें नहीं जाएगा। अब मैं आपको प्रूफ करके दिखाऊंगा, जितनी भी चीजें हवाबाजी में लोग बोलते हैं, क्या क्या बोलते हैं यार होता है, अरे क्यों होता है ये तो बताओ। अब ये जो पढ़ चुका है ना वो सर प्रूफ के साथ बात कर रहा होगा किसी के सामने भी, ठीक है ना। चलो, हो सकता है बहुत सारे लोग आज पढ़ भी रहे हो इससे, ठीक है ना। बढ़ेंगे की तरफ, चलिए ये हो गया, हाँ सर हो गया। अब हम चलेंगे कहां? अब हम चलेंगे, अगर मान लीजिए कि आपके सामने जो कंक्लूजन है, ठीक है ना, जो आपका स्टेटमेंट है वो ऑल ही ऑल का है, ऑल ऑल ऑल, क्लियर है। इसमें लोग ट्रिक क्या बताते हैं, आइए पहले उस पर विचार करते हैं, ठीक है। अब आप लोग बताना शुरू करना कि क्या क्या होगा, ठीक है। यहां पर मैं नंबर देता हूं वन टू थ्री फोर, मैं कह रहा हूं अभी नहीं सर, बस आधे घंटे होने दीजिए, ठीक है। आप खुद बोलोगे सर सब आ रहा है, मजा आ रहा है, ठीक है ना, हर चीज का प्रूफ दे रहे हैं गुरुजी, ठीक है। आ जाओ, ऑल बी आर बग, तो मैंने कहा लाओ भाई बना देते हैं ऑल बी आर बग, तो ये बन गया ऑल बी, यहां पर क्या बन गया, बग बन गया, बहुत प्यार से, ठीक है। ऑल बग आर यहां पर शुगर, कह रहा है ऑल बग यहां पर क्या बन गया, शुगर बन गया, ठीक है। फिर यहां पर कह रहा है ऑल शुगर आर यहां पर क्या, सॉल्ट, ठीक है ना, ये बन गया, ठीक है बच्चों, ठीक है। अब ऑल के केस को लोग कंक्लूजन में कैसे समझाते समझना, वो कहते हैं साहब ठीक है वाजिब है ये, अगर अंदर से बाहर के एलिमेंट की बात हो रही हो कंक्लूजन में, अंदर से बाहर कैसे sir, some B are bug, some B are sugar, all B are salt, इसे बोलते हैं इनसाइड टू आउटसाइड। तो कंक्लूजन में सम से शुरू होने वाला कंक्लूजन और ऑल से शुरू होने वाला कंक्लूजन क्या होता है, सही होता है। क्या होता है, सही होता है। कहीं लिख लेना बेटा, काम आएगा, कहीं लिख लेना, ये काम आएगा, ठीक है। मेरी बात समझना ना, मैं लाइक के लिए बोलूंगा ना मैं शेयर के लिए बोलूंगा, जितने हैं वो सीख के जाएंगे और जितने हैं उनको अगर पसंद आता है तो यहाँ पर हम सब करना, अदरवाइज मत करना, ठीक है। चलो, अब अगर बाहर से अंदर की तरफ अगर हम जा रहे होते हैं तो सम से शुरू होने वाला आपका जो कंक्लूजन होता है वो एकदम सही होता है। मतलब क्या हुआ, अंदर से बाहर और बाहर से अंदर, दोनों ही सिचुएशन में सम से शुरू होने वाला कंक्लूजन क्या होगा, लल्ला एकदम सही होगा। लेकिन अगर आउटसाइड टू इनर हम जाएंगे तो वहां पर सम से शुरू होने वाला सही, लेकिन ऑल से शुरू होने वाला गलत होगा। लेकिन अब इसमें भी यहां पर एक बात आती है कि कैसा गलत होगा। सर जी दो तरह के रॉन्ग होते हैं, एक होता है डेफिनेट रॉन्ग और एक होता है यार हम कुछ कह नहीं सकते। जब आप किसी चीज के बारे में जानते हो, निश्चित जानते हो, श्योर होते हो, तो उसके बारे में क्या बोलते हो, सर जी डेफिनेट रॉन्ग है।
लेकिन जिसके बारे में नहीं जानते उसके बारे में क्या बोलते हैं? काली सी बोतल रखी है यहां पर, एक एक काली सी बोतल यहां पर रखी हुई है। अब मैं नहीं जानता क्योंकि मैं इस बोतल के बारे में जानता हूं, उसे पानी भरा हुआ मुझे पता है, मैंने भरा है, ठीक है। लेकिन एक काली सी बोतल रखी है यहाँ पे, अब मुझसे पूछा जाए क्या सर इसमें पानी है, तो मैं क्या बोलूंगा? कुछ कह नहीं सकते, कांट से में रॉन्ग यार, कुछ कह नहीं सकते। लेकिन अगर इसमें पूछा जाए कि सर जी इसमें पानी, और कोई कहे सर इसमें पानी नहीं है, मैं कह अरे बिल्कुल गलत बात, पानी है इसमें, क्योंकि मुझे क्या है निश्चित पता है। तो याद रखिएगा कि यहां पर जब आप आउटसाइड से इनर की तरफ जा रहे होते हैं तो उस केस में ऑल से शुरू होने वाला जो आपका कंक्लूजन होता है वो कांट से में रॉन्ग होता है। कैसा रॉन्ग होता है बेटा? कांट से में रॉन्ग होता है। ये बात याद रखना। जब तक आपको यह फर्क समझ में नहीं आएगा कि कोई भी कंक्लूजन डेफिनेट रॉन्ग है या फिर कांट से में रॉन्ग है, तब तक आप हवा में तीर मारते रहोगे। बस आपको इसके बीच का डिफरेंस आना चाहिए बच्चों, ठीक है ना, डिफरेंस आना चाहिए। आइए शुरुआत करते हैं, ठीक है ना। और ऐसा कोई भी कंक्लूजन नहीं होगा जो आपको फंसा रहा होगा, कोई भी कंक्लूजन ना होगा जो आपको फंसा रहा हो, आप सबको जीत रहे होंगे। जहां पर भी लोग बोलते हैं ना ये बहुत अच्छा है, ये कंक्लूजन बहुत इंपॉर्टेंट है, उसका हमारे पास क्या है? प्रूफ है। और प्रूफ तुम्हारे पास अब खुद है। कैसे मैं बताऊंगा, तुम सीख चुके हो वेन डायग्राम, ठीक है। पहला, सम बी आर बग, कह रहा कुछ बी बग है, तो बाहर अंदर से बाहर की तरफ आ रहे हो ना, इसका मतलब ये आंख बंद करना सही कर देना, ठीक है। लेकिन रीजन क्या है, जब पूरे का पूरा बी बग का हिस्सा है तो पूरे का पूरा जब बी बग का हिस्सा है तो कुछ तो होगा ही होगा बच्चों। Is that clear? पहला वाला हमारे यहां पर क्या हो गया सही। दूसरा देखो, ऑल बी आर शुगर, कह रहा है क्या, ऑल बी आर शुगर, कह रहा है पूरा बी शुगर है, तो भाई लाजमी सी बात है अंदर से बाहर की तरफ आ रहे हैं, तो यहां पर ऑल क्या हो जाएगा हमारा सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। आप लोग आंसर करते रहना, आंसर करते रहना बेटा, ठीक है ना। चलो, सम सॉल्ट आर यहां पर क्या शुगर, कह रहा कुछ सॉल्ट। अब देखो कुछ सॉल्ट शुगर है, तो आप बाहर से कहां जा रहे हो, अंदर की तरफ, तो क्या बोला था सम से शुरू होने वाला क्या होगा, एकदम सही होगा। क्यों? क्योंकि सर जब पूरा ही शुगर सॉल्ट का हिस्सा है तो जित, कुछ जितने हिस्से में शुगर रहता है, अरे वो हिस्सा सॉल्ट का ही तो है, तो कुछ हिस्सा किसका, सॉल्ट का शुगर है। ये बात बिल्कुल जग जाहिर है, बिल्कुल सही है बच्चों। Is that clear? आगे की तरफ बढ़ता हूं। ऑल सॉल्ट आर यहां पर शुगर। अब इसे लोग बोलेंगे वेरी इंपॉर्टेंट, मैं भी बोलता हूं भाई बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑल सॉल्ट आर शुगर, कह रहा पूरा सॉल्ट शुगर का हिस्सा है। अकॉर्डिंग टू दिस टेक्निक कि बाहर से जब अंदर की तरफ जा रहे होंगे तो ऑल से शुरू होने वाला कांट से में रॉन्ग होगा और मैं कांट से में ही रॉन्ग लगाऊंगा। आपको ये डिफरेंस समझना होगा, कांट से में रॉन्ग क्या होता है, डेफिनेट रॉन्ग क्या होता है। जब कोई भी कंक्लूजन किसी भी स्टेटमेंट को कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा होता है वो डेफिनेट रॉन्ग होता है, और कोई भी कंक्लूजन, कोई भी कंक्लूजन स्टेटमेंट पे डेफिनेट नहीं है, निश्चित नहीं है, वो होता है कांट से में रॉन्ग। याद रखना, आगे पॉसिबिलिटी मिलेगी। कांट से में जो रॉन्ग होता है उसकी पॉसिबिलिटी आगे लगा दो, वो सही हो जाती है, क्योंकि पॉसिबिलिटी किसकी सही होती है, अरे संभावना उसकी सही होती है जिसके बारे में तुम अनजान होते हो लाडले। लेकिन जो आपका डेफिनेट रॉन्ग है वो तो आप निश्चित हो ना उसमें, उसकी पॉसिबिलिटी क्या होती है, गलत होती है। तो ये चीज आपको आपकी पॉसिबिलिटी में बहुत मददगार साबित होगी, ट्रस्ट में, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं।
बच्चों आगे बढ़ते हैं, ठीक है। सो यहां पर क्या है, आगे बढ़ते हैं। Some bug are not salt, ठीक है ना, कुछ बग, हाँ अब बात आती है सर ये वाला जो चीज इंपॉर्टेंट, ये तो लोग भी बताते हैं, लेकिन सर आप प्रूफ करके बताइए कांट से क्यों हुआ। सर कांट से की परिभाषा क्या होती है? कांट से का मतलब होता है हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। तो मुद्दे की बात समझना यहाँ पे, मुद्दे की बात अब तुम यहां पर समझना, यहां पर कैसे प्रूफ किया सर, यहां पर क्यों हुआ कांट से? सर इसके दो जवाब होते हैं, हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। तो ये प्रूफ करके दिखाइए कि हो कैसे सकता है। Is that clear? तो मैंने कहा कोई दिक्कत नहीं है। हमने ऑल का केस पढ़ा था बच्चों, हमने ऑल का केस पढ़ा था और ऑल के केस में मैंने इसको क्या बोला था, सुदर्शन चक्र। हमने क्या किया, इसको उठाया, हमने क्या किया, इसकी पॉसिबल कंडीशन को उठाया। तो पॉसिबल कंडीशन ऑल की क्या बनती है, बी बराबर बग बराबर शुगर बराबर सॉल्ट। तो हमने क्या बना दिया, यही बना दिया, बी बराबर बग बराबर शुगर बराबर यहां पर सॉल्ट, मैंने ये बना दिया। बोलो बना सकता हूं? जी हाँ बिल्कुल बना सकता हूं, क्योंकि ये क्या है, पॉसिबल डायग्राम है। अब ये कांट से रॉन्ग क्यों हुआ? अनसर्टेन जो केस होता है आपका, ऑल कैसा केस है, अनसर्टेन केस है। अनसर्टेन जो केस होता है वो होता है आपका क्या, एक प्रॉपर्टी के दो मालिक, मतलब एक से अधिक आंसर। Is that clear? अगर एक प्रॉपर्टी के दो मालिक हैं तो दोनों का आंसर एक होना उस चीज को डेफिनेट करेगा, लेकिन एक कहता है सही और एक कहता है गलत, मतलब वो क्या है, निश्चित नहीं हो पाया है। मतलब क्या हुआ, कांट से रॉन्ग। कैसे आओ, ऑल सॉल्ट आर शुगर, ठीक है। इसमें देखो अगर आप ऑल सॉल्ट आर शुगर देखा जाए तो यहां पर ये बात क्या हो रही है, सही हो रही है सर। लेकिन अगर इसमें देखा जाए कि ऑल सॉल्ट आर शुगर, तो इसको अगर जनरली फॉर्म में देखा जाए तो हम कहेंगे सर ये वाला हिस्सा तो शुगर में नहीं है। हम क्या बोल देंगे, अरे नहीं सर गलत बात है, यही तो दिमाग में आता है ना बच्चों, यही तो दिमाग में आता है ना। तो एक आपका स्टेटमेंट जो कि डायग्राम कह रहा है यहां पर क्या रॉन्ग और एक कह रहा है सही, मतलब एक प्रॉपर्टी के अनसर्टेन में एक प्रॉपर्टी के दो मालिक होते हैं, और एक जब इसको प्रूव करने के लिए आपने दोनों को बनाया, इसमें जब अप्लाई किया तो आंसर क्या रहा जनरल फॉर्म में कि गलत है, यही तो आता है ना। लेकिन इसमें जब आप आपने अप्लाई किया तो क्या आ रहा है, सही आ रहा है। तो जब एक सही कह रहा है, एक कह रहा है मैं बेचूंगा प्रॉपर्टी, दूसरा कह रहा है मैं नहीं बेचूंगा, इसका मतलब क्या हुआ, हम कुछ कह नहीं सकते, और कुछ कह नहीं सकते हो क्या बोलते हैं, कांट से में रॉन्ग। ये डेफिनेट रॉन्ग नहीं है, किसी से भी दिखवा लेना, किसी से पढ़वा लेना। क्लियर है बात की नहीं यहाँ पे? Is that clear? समझ में आ गई बात? आगे बढ़ते हैं। आओ बेटा, ये कब यूज होगा, लोगों को समझाने के लिए। बाकी तुम कैसे लगाओगे, ऑल सॉल्ट आर शुगर, ऐसे लगाओगे कि ऑल सॉल्ट आर शुगर, कि पूरा सॉल्ट यहां पर शुगर का हिस्सा है। एक तो ये टेक्निक, दूसरी इसे बोलते हैं यहां पर क्या, ब्लैंक स्पेस, है ना। तो ये जो ब्लैंक स्पेस होता है, हमेशा याद रखना, ब्लैंक स्पेस जो होता है उसके बारे में कभी भी आप निश्चित नहीं बोल सकते। ब्लैंक स्पेस के बारे में कभी भी आप निश्चित नहीं बोल सकते। क्या बोलेंगे, कांट से में रॉन्ग, ठीक है, कांट से में रॉन्ग, कभी भी आप निश्चित नहीं बोल सकते। मजा आएगा, ये मेरी गारंटी है। वाओ लिखना शुरू हो गया, देखो यहाँ पे शुरू हो गया, धीरे धीरे आएगा, टेंशन मत लो, ठीक है। Some bug are not salt, कह रहा है कि कुछ बग सॉल्ट का हिस्सा नहीं है। देख लो भाई साहब, पूरा बग सॉल्ट के घर में रहता है और कहता है कि कुछ बग सॉल्ट नहीं है। अरे कतई गलत है, निश्चित रूप से गलत है। क्यों? क्योंकि ये कंक्लूजन इस स्टेटमेंट में दी गई इंफॉर्मेशन का बहिष्कार कर रहा है, कॉन्ट्राडिक्शन हो रहा है, that is why wrong. Clear है? यहां देखो बच्चों, नो बग आर यहां पर सॉल्ट, कह रहा कोई भी बग कह रहा है सॉल्ट नहीं है। अरे भाई साहब पूरे का पूरा बग सॉल्ट का पार्ट है और ये कह रहा है कोई भी बग सॉल्ट नहीं है, बहुत नाइंसाफी। मतलब क्या हो गया? गलत हो गया। मतलब क्या हो गया? गलत हो गया। आगे बढ़ता हूं मैं, कह रहा है कि नो सॉल्ट आर शुगर, कह रहा है कोई भी सॉल्ट कह रहा है शुगर का हिस्सा नहीं है। अरे बाबा शुगर तुम मेरे घर में ही रह रहे हो और कह रहे हो कि तुम मेरे घर में, मेरे घर का कोई भी हिस्सा तुमसे मिलता जुलता नहीं है, गलत बात भाई। जिस घर में तुम रह रहे हो वो इसी का पार्ट है, मतलब क्या? डेफिनेट रॉन्ग। ये क्या है? कॉन्ट्राडिक्टरी कंक्लूजन है, दैट इज वाई ये डेफिनेट रॉन्ग। अब चलते हैं आगे तरफ लेकर के, some salt are no sugar, not sugar, ठीक है ना। कह रहा कुछ सॉल्ट शुगर नहीं है। अब देखो यहाँ पे कह रहा कुछ सॉल्ट का हिस्सा यहां पर क्या बोला गया? शुगर नहीं है। तो मतलब ये किसके बारे में बात कर रहा होगा? इस पार्ट के बारे में बात कर रहा होगा ना। और ये पार्ट कैसा है? ब्लैंक स्पेस पार्ट है ना। और ब्लैंक स्पेस वाले पार्ट के लिए हम क्या बोलते हैं? कांट से में रॉन्ग बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों? कांट से में रॉन्ग। कोई कहे प्रूफ करके दिखाओ तो ये दोनों डायग्राम में इस कंक्लूजन को अप्लाई कर देना, एक सही कह रहा होगा और एक गलत कह रहा होगा, कहानी खत्म। जैसे कि इसको देखो, some salt are not sugar. अब जनरल फॉर्म में अगर देखा जाए, ठीक है ना, तो जनरली हम क्या बोलते हैं कि सॉल्ट का कुछ हिस्सा शुगर में नहीं दिख तो रहा है यहाँ पर, मैंने बोला हाँ यार दिख तो रहा है मेरे को, तो मैंने क्या बोल दिया, हाँ बात तो सही है यार। जनरली अगर देखा जाए कि कुछ सॉल्ट का हिस्सा शुगर में नहीं, हाँ भाई सही है। इस पे आओ, कुछ सॉल्ट का हिस्सा कह रहा है शुगर नहीं है, तो ये वाली बात क्या हो गई? अरे पूरे का पूरा है, मतलब ये वाली बात क्या हो गई? गलत हो गई। तो आपका वो कंक्लूजन एक में हो रहा है सही और एक में हो रहा है गलत, मतलब नॉट श्योर. और नॉट श्योर के लिए क्या लगाते हैं? कांट से में रॉन्ग, ठीक है ना। Is that clear? Can't say में रॉन्ग, इज दैट क्लियर? कोई दिक्कत, समस्या, परेशानी नहीं। ये हो गया हमारा ऑल का केस प्रूवन, जिसे यहां पर आपने प्रूफ करके भी देखा और इस टेक्निक के हिसाब से भी आपने इसको देख लिया। क्लियर है? डन। चलो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अगला है सम का केस। अगला क्या है? आप पढ़ने के बाद जब आप अप्लाई कर रहे होगे ना किसी भी क्वेश्चन में, तो कोई भी क्वेश्चन आपका रॉन्ग नहीं होगा, ये बात याद रखना, कोई भी क्वेश्चन रॉन्ग नहीं होगा। लेकिन हाँ, आपको तीन तरह के पर्टिकुलर यहां पर चीजें मिलेंगी, सही, गलत और कांट से। इन तीनों को समझना पड़ेगा। गलत दो प्रकार से, पहला डेफिनेट रॉन्ग, दूसरा आपका डज नॉट लॉजिकल फॉलो, मतलब क्या, कांट से रॉन्ग। क्लियर है? चलो अब हम आगे की तरफ बढ़ते हैं। ठीक है, ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट, अब हम सम को सॉल्व करते हैं। सम कैसा है? अनसर्टेन है। कैसा है सम? अनसर्टेन है। डन, अनसर्टेन है। क्लियर है? एक नहीं दो बार पढ़िएगा सर, आपको समझ में आएगा ही आएगा। ठीक है। सम जेड आर वाई, अब चलते हैं यहां पर सम जेड आर वाई की तरफ। हमने डायग्राम बनाया, कुछ जेड यहां पर कह रहा है वाई है, क्या बोला? कुछ जेड यहां पर वाई है, ठीक है। फिर यहां पर कह रहा है क्या? सम वाई आर यहां पर क्या x, कुछ वाई यहां पर क्या है? एक्स है। मैंने डायग्राम बना लिया, मैंने डायग्राम बना लिया। अब सम के लिए कंडीशन समझना, ठीक है। सम के लिए कंडीशन समझना। सम के केस में किन्हीं दो कॉन्सिक्यूटिव एलिमेंट के बीच में, याद रखना, सम के केस में किन्हीं दो कॉन्सिक्यूटिव एलिमेंट के बीच में ही आप डेफिनेट रिलेशन को ड्रॉ कर सकते हो। अननोन जो होते हैं, z और x क्या है, अननोन है, इनके बारे में कुछ क्लियर नहीं है। जो अननोन होते हैं याद रखिएगा, उनके लिए आपको कुछ भी कहा जाए, इन दोनों के लिए पॉजिटिव निगेटिव सब कुछ क्या होगा, कांट से में रॉन्ग, क्योंकि z और x की डायरेक्ट इंफॉर्मेशन आपके पास आपके स्टेटमेंट में नहीं है बच्चों। Is that clear? नहीं है। कोई दिक्कत समस्या परेशानी नहीं सर, आगे बढ़ता हूं मैं। तो सम के केस में किन्हीं दो कॉन्सिक्यूटिव एलिमेंट के बीच में देखा जाए, केवल और केवल दो बातें हम यहां पर देख पा रहे होते हैं कि कुछ z यहां पर y का हिस्सा है और कुछ y यहां पर z का हिस्सा है। इसके अलावा कोई भी चीज हम यहां पर निश्चित नहीं देख पा रहे होते हैं। क्लियर है बात करनी यहाँ पे? हाँ देखो लिख रहा है छज्जे छज्जे का प्यार, छज्जे छज्जे का प्यार ये हो गया जो अननोन होता है, ठीक है ना। ओके आइए सॉल्व करते हैं फिर हम लोग यहाँ पे, ठीक है, सॉल्व करते हैं। सम जेड आर यहाँ पर क्या वाई, तो कुछ जेड यहाँ पर वाई है, हाँ ये बिल्कुल सही बात है, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पर ये बात तो आपके गिवन है ना। आप एनालिटिकल reasoning में तीन टॉपिक्स आप जनरली देख पाते हो, ठीक है ना, और जिनमें से दो अगर बात करी जाए यहाँ पर तो आपका syllogism और इनइक्वालिटीज होता है, ठीक है। तो किसी भी कंक्लूजन को आप स्टेटमेंट को से देख करके ही कंक्लूड करते हो ना। आप इनइक्वालिटी में देखते हो वहां पर A greater B greater equals to C lesser D लगा होता है, और कहा जाए बताओ ए ग्रेटर बी क्या हुआ कंक्लूजन में, क्या करते हो, सही करते हो ना, गलत तो नहीं करते ना, is that clear? तो यहां पर बता दूं कि आ, सम के केस में किन्हीं दो कॉन्सेक्यूटिव, मतलब जेड वाई कॉन्सेक्यूटिव का मतलब क्या है, जुड़े हुए, लगे हुए, जिनके बारे में चर्चा की गई है, किन्हीं दो कॉन्सेक्यूटिव के बारे में केवल दो बातों से होती है, some Z are Y, some Y are Z. Is that clear? यहां पर ये वाला क्या हो गया, सही हो गया, सम वाई आर जेड ये भी सही हो गया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब बच्चों ये कह रहा है ऑल जेड आर वाई, ये विशेष है, ये क्या है, विशेष है। अब विशेष से घबरा मत जाना, कुछ है ही नहीं यार विशेष ऐसा, ठीक है। ऑल जेड आर वाई, अब इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है ऑल जेड आर वाई का कि पूरे का पूरा जेड यहां पर वाई है। तो अब देखो पूरे का पूरा हमें नहीं पता, हमें इतना पता है कि कुछ जेड वाई है, लेकिन अगर पूरे की बात आ रही है तो आप क्या देख पा रहे हो कि यार ये इस हिस्से की बात हो रही है, क्या बोल रहे हो आप, इस हिस्से की बात हो रही है, इसी हिस्से की बात हो रही है ना। तो ये जो हिस्सा है वो कैसा है, ब्लैंक स्पेस है। और आपको क्या बताया कि जो ब्लैंक स्पेस आपका है उसके बारे में आप कुछ निश्चित नहीं कह सकते हो, हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। अब यही लोग तो बताते हैं ना। अब इस चीज को प्रूफ करना हो तो कैसे करोगे, याद है आपको सम का हम लोगों ने यहां पर पॉसिबल केस क्या पढ़ा था, सम का पॉसिबल केस क्या पढ़ा था, ये पढ़ा था ना। आ जाओ, प्रूफ करने के लिए क्या करेंगे सर, ये लीजिए प्रूफ। क्या लिख सकते हैं, z बराबर y बराबर यहां पर x, और क्या कर देंगे ऐसा कर सकते हैं, जी हाँ सर। अब इस चीज को कि ऑल z आर y आप जब प्रूफ करने जा रहे हो तो आप जनरली देखकर क्या बोलोगे, यही तो दिमाग में ख्याल आता है कि पूरा z y है, नहीं भाई बोलो यही तो आता है दिमाग में। लेकिन जब इससे आप कंपेयर करोगे कि ऑल जेड आर वाई तो क्या बोलोगे, हाँ सही है। इसका मतलब सर एक प्रॉपर्टी के दो मालिक, क्यों? क्योंकि ये अन-, आपका अनसर्टेन है, एक कहता है नहीं और एक कहता है हाँ, इसका मतलब नॉट श्योर। क्या हो जाएगा आंसर? कांट से रॉन्ग। हर चीज का तो तुमको प्रूफ दे रहा हूं यार, हर चीज का तो तुमको प्रूफ दे रहा हूं, ठीक है। चलो आगे की तरफ बढ़ा जाए, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। चलो आगे की तरफ बढ़ते हैं। सम जेड आर यहां पर एक्स, आप कह रहा है कुछ जेड एक्स है, तो जेड यहां पर है और एक्स हमारा यहां पर है, ठीक है। तो ये दोनों क्या है हमारे, ये अननोन है। क्या है दोनों हमारे? अननोन है। और जब ये अननोन है तो अननोन के लिए हम क्या बोलते हैं, सब कुछ कांट से रॉन्ग लगाओ। और जेड आर एक्स ये क्या है, अननोन है, कांट से wrong. Some Z are not Y, आ गया कि कुछ जेड वाई का हिस्सा नहीं है। अब देखो जो हिस्सा जेड का वाई में वो तो हम जान रहे हैं, लेकिन कुछ हिस्सा जेड का वाई में नहीं है, मतलब किसके बारे में बात कर रहा है, इसके बारे में बात कर रहे हैं ना, इसके बारे में बात कर रहे हैं ना। इसका मतलब ये कैसा है, ये हमारा ब्लैंक स्पेस है ना, और ब्लैंक स्पेस के लिए हम क्या बोलते हैं, कांट से में रॉन्ग नॉट श्योर। जितने भी कांट से है ना, अगर इनके आगे पॉसिबिलिटी लग जाएगी तो वो क्या हो जाएगा, सही, क्योंकि अननोन की ही तो पॉसिबिलिटी क्या होती है, सही होती है, राइट। अब देखो नो जेड आर यहां पर वाई, कह रहा कोई भी जेड वाई का हिस्सा नहीं, ये बात निश्चित तौर पे गलत है क्योंकि कुछ हिस्सा एटलीस्ट एक एलिमेंट जेड का वाई में जरूर होगा। ये कह रहा पूरे का पूरा कोई भी जेड वाई नहीं है, मतलब ये वाली बात क्या है, हंड्रेड परसेंट रॉन्ग, क्रिस्टल क्लियर है। फिर कहता है नो एक्स आर जेड, कह रहा कोई भी एक्स जेड नहीं है, तो एक्स और जेड का ये छज्जे छज्जे का प्यार है, कांट से में रॉन्ग, ठीक है बेटा। Some Z are not X, कुछ जेड एक्स रही है, कांट से में रॉन्ग, ठीक है ना। तो इसमें जो इंपॉर्टेंट रहे वो कौन कौन सा रहा, ये वाला रहा और ये वाला रहा, जो कि अक्सर पूछे जाते हैं, अक्सर पूछे जाते हैं। डन, ठीक है, डन डन डन। चलो बढ़े की तरफ, ठीक है, बढ़े की तरफ। चलिए अगला कदम हमारा है सम नॉट की तरफ। सम नॉट एक बड़ा सुलझा हुआ केस है जिसमें लोग बड़े उलझे हुए होते हैं, हमेशा हमेशा उलझे हुए होते हैं, ठीक है ना। कैसे, आइए बताता हूं। सम नॉट केस क्या है, जैसे कह रहा है some lily are not rose. देखो भाई कह रहा है यहां पर क्या, some lily are not rose, कुछ लिली यहां पर कह रहा है क्या, रोज का हिस्सा नहीं है, ठीक है ना। Some rose are not sun, कह रहा कुछ रोज यहां पर कह रहा है सन का हिस्सा नहीं है। अब देखो एक अवधारणा लोगों के दिमाग में आती है, ठीक है, वो क्या है सुनिएगा। वो ये आती है सर जी कि कुछ लिली का हिस्सा रोज नहीं है, मतलब सर ये वाली जो चीज यहां पर दे रहा है some lily are not rose, इसका मतलब सर यहां पर ये सही है, तो सर इसका मतलब ये भी हमारा सही होता है क्या कि some rose are not lily, क्या some rose are not lily, sir ये भी सही होगा, इज दैट क्लियर? नहीं, ये गलत अवधारणा है कि जब कुछ हिस्सा रोज का लिली में नहीं है तो कुछ लिली का हिस्सा भी रोज में नहीं होगा, ये बात भी क्लियर है। नहीं, सर जी इसको ऐसे समझते हैं, इसको ऐसे समझते हैं, ये लिली का घर है, होम स्वीट होम, ठीक है। कहा गया कि लिली के घर से कुछ लोग रोज के घर नहीं जाना पसंद करते हैं। क्या मेरे इस स्टेटमेंट से क्या कहीं आपको ये आ, सुनाई दिया, कहीं आपको ये लगा कि रोज के घर के कितने लोग लिली के यहां जाएंगे या नहीं जाएंगे? नहीं सर, क्योंकि स्टेटमेंट कहता है कि लिली के घर से कुछ लोग रोज के घर जाना पसंद नहीं करते। इससे ये कहीं भी साफ नहीं होता कि रोज के घर से कितने लोग लिली के यहां जाएंगे या फिर नहीं जाएंगे। बोलो क्लियर है? ये बात क्लियर है? Not sure. इसका मतलब ये हुआ बच्चों कि रोज से लिली के यहां, समझना कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, तो रोज से लिली का कुछ भी बोला जाए कंक्लूजन में, सम बोला जाए, ऑल बोला जाए, सम नॉट बोला जाए, नो बोला जाए, सब कुछ कांट से में रॉन्ग होगा, सब कुछ कांट से में रॉन्ग होगा। सो गाइस याद रखिएगा ये वाली बात कि आपका सम नॉट के केस में किन्हीं दो कॉन्सेक्यूटिव एलिमेंट के बीच में केवल और केवल एक ही आपका सही होता है कंक्लूजन, जो खुद स्टेटमेंट होता है। ये बात कहीं लिख लेना, ये बात कहीं लिख लेना मेरे भाई, ये बात कहीं लिख लेना। और सम नॉट के केस में इसके अलावा जो खुद स्टेटमेंट, इसके अलावा कुछ भी सही नहीं होता, ये भी लिख लेना, ठीक है ना। तो कॉन्सेक्यूटिव कौन हुआ? ये और ये। और कॉन्सेक्यूटिव क्या हुआ? ये और ये। दो कॉन्सेक्यूटिव के बीच केवल एक कंक्लूजन सही, जो खुद यहां पर क्या होता है, स्टेटमेंट होता है, काम खत्म, ठीक है ना। इसके अलावा कुछ भी सही नहीं हो सकता, राइट। और ये जो आपके लिली और ये सन है, ये क्या है? अननोन है। इनके बारे में कोई दूर दूर तक चर्चा नहीं की गई है। इनके बारे में कुछ भी बोला जाए, पॉजिटिव बोला जाए, निगेटिव बोला जाए, सब कुछ क्या हो जाएगा? कांट से में रॉन्ग होगा, कुछ भी बोल लो, ठीक है। आइए सॉल्व करते हैं। Some lily are not rose, some lily are not rose सही है। Some rose are not lily, sir अभी भी आपने बताया कि यहां से यहां कुछ भी बोलो सब कुछ कांट से में रॉन्ग, क्या बात है। इसी में पॉसिबिलिटी लगा दो, सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। नो लिली आर यहां पर रोज, कह रहा कोई भी, कह रहा कोई भी लिली रोज के घर नहीं जाता। देखो इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है, समझना होगा, कुछ नहीं है लेकिन इसमें कहता कोई भी लिली के घर से रोज के घर नहीं जाएगा। कहा क्या था उसने? उसने कहा था कुछ लिली के घर के लोग रोज के घर नहीं जाएंगे। लेकिन हमने यहां पर इसकी मैक्सिमम कंडीशन क्या पढ़ी थी? हमने इसकी मैक्सिमम कंडीशन पढ़ी थी सम नॉट की, कि अगर कुछ ए का पार्ट बी में नहीं है तो पॉसिबिलिटी किस चीज की है कि पूरा बी हो सकता है जो बी में ना हो। यहां पर क्या आ रहा है? नो लिली आर रोज की, लिली के घर का कोई भी व्यक्ति रोज के घर नहीं जाएगा, यह संभावना हो सकती है लेकिन निश्चित या डेफिनेट नहीं किया जा सकता है, ठीक है। नो सन आर लिली, कह रहा कोई भी सन लिली नहीं, सन और लिली के बीच क्या है? अननोन रिलेशन। क्या बोलेंगे बच्चों? कांट से मैं रॉन्ग बोलेंगे। ऑल लिली आर रोज, कह रहा ऑल लिली आर रोज, कहता है कि लिली के घर से सारे जितने भी हैं क्या रोज के घर जा सकते हैं? ना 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 ना, कम से कम एक ऐसा जरूर होगा लिली के घर में।
गिल्लू कालिया जो कि रोज के घर नहीं जाएगा, ये निश्चित है, डेफिनेट है। और जब एक ऐसा है तो मैं पूरे कभी भी जा नहीं सकते, कंडीशन कभी बनी, मतलब ये डेफिनेट रॉन्ग। क्या हुआ? ये डेफिनेट रॉन्ग। जिसको मैं बिल्कुल क्रॉस कर रहा हूं ये क्या हो जाएगा बच्चों? ये डेफिनेट रॉन्ग। जो कांट से है वो क्या होगा? यहां पर क्या कुछ कह नहीं सकते। सर सम लिली आर सन, तो देखो बच्चों कुछ लिली सन है, तो भाई पॉजिटिव बोलो चाहे निगेटिव बोलो, अननोन है तो क्या होगा? कांट से रॉन्ग, नहीं कह सकते कुछ, जा भी सकता है चुपके चुपके मिलने। क्लियर है? सम लिली आर रोज, कह रहा कुछ लिली यहां पर क्या रोज है। सर हमें यह पता है कि कुछ लोग लिली के घर से रोज के घर नहीं जाते हैं, लेकिन कुछ लोग जाते होंगे हम कह नहीं सकते, क्योंकि ये आपका वेकेंट स्पेस की बात कर रहा है, कांट से में wrong. All rose are lily, कहता है पूरा रोज यहां पर लिली। मैंने क्या बताया कि आपके सम नॉट के केस में रिवर्स में कुछ भी बोले सब कुछ कांट से में रॉन्ग, कहानी खत्म, सम नॉट खत्म। तो सम नॉट में सही क्या होता है? जो खुद एक स्टेटमेंट एज अ कंक्लूजन आता है, बस वही सही होता है, इसके अलावा कुछ भी सही नहीं होता है। क्लियर है बात? कोई डाउट, कोई समस्या नहीं सर। आगे बढ़ते हैं। यह आ जाता है नो का केस, यह आ जाता है नो का केस, ठीक है ना। अब नो का केस जो होता है वो समझिएगा बड़े प्यार से, ठीक है ना। नो का केस सबसे सुलझा हुआ केस होता है, बोलो क्यों? क्योंकि सर्टेन केस होता है। ये क्या होता है? सर्टेन केस होता है। ये क्या होता है बच्चों? ये सर्टेन केस होता है। और सर्टेन केस जो होता है उसमें किन्हीं दो कॉन्सेक्यूटिव एलिमेंट्स के बीच में कभी भी कोई संभावना नहीं होती। आइए दिखाता हूं। हर एक व्यक्ति इस क्लास में जो पढ़ रहा है ना शुरू से लास्ट तक, लिटरली बता दूं कि वो एक ऐसा सिलॉग लेकर के जा रहा है अपने साथ में जिससे कहीं भी आप मिस्टेक नहीं करोगे। ये मैं नहीं, मेरा एक्सपीरियंस बोल रहा है, ये आप सभी लोग कमेंट बोल रहे हैं, ठीक है ना। चलिए, तो कह रहा है नो ड्रिंक आर नाइट, कह रहा है कोई भी ड्रिंक यहां पर कह रहा है नाइट का हिस्सा नहीं है, ठीक है भाई। और कह रहा है नो नाइट और यहां पर फूड, कोई भी नाइट यहां पर कह रहा है फूड का हिस्सा नहीं है। आ जाओ, ठीक है, आ जाओ। अब देखो बच्चों यहां पर समझना, ठीक है, ठीक है, ठीक है। समस्या बेटा सुनी जाएगी जब हम ये पढ़ा लेंगे, अभी जब हमको पढ़ा लेने दो, ठीक है, उसके बाद समस्या सुन लेंगे आपके, ठीक है बेटा। चलो अब नो का केस इतना सही केस होता है कैसे, आ जाओ बता दूं। किन्हीं भी दो कॉन्सेक्यूटिव, जो ये कॉन्सेक्यूटिव है ना, ये और ये, ये कॉन्सेक्यूटिव है, याद रखिएगा, क्योंकि ये सर्टेन है। कभी भी सर्टेन केस में किन्हीं दो कॉन्सेक्यूटिव एलिमेंट के बीच में कोई कभी भी कांट से हो ही नहीं सकता, नहीं हो सकता। लेकिन इसमें हो सकता है। क्या ये अननोन है ना, ये क्या है, अननोन है, ये क्या है, अननोन है। लेकिन किन्हीं दो कॉन्सेक्यूटिव के बीच में कभी भी इसके बीच में कांट से नहीं होगा, इसके बीच में कांट से, लेकिन इसके और इसके बीच में कांट से होगा ही होगा हर एक केस को लेकर के। एक आपको बात बताता हूं, बहुत बढ़िया समझ में आएगी आपको। जो व्यक्ति, जो दो व्यक्ति जिनमें निगेटिविटी भरी होती है, वो जो व्यक्ति जिनके बीच में निगेटिविटी भरी होती है, जैसे कि यहां पर ये दोनों, इनके बीच निगेटिविटी भरी हुई है, कंक्लूजन जाकर के इनसे अगर निगेटिव बात करने लगे, अरे भाई साहब जो कर रहे हैं जबरदस्त कर रहे हैं, देखा जाएगा जो होगा, है ना, आग लगा देंगे, ठीक है ना। ये क्या बोलेंगे, अबे अपने ही आदमी है, पर्चा भराओ इससे, क्या बोलेंगे, अपना ही आदमी, पर्चा भराओ, मतलब क्या, निगेटिव केस में जो निगेटिव होगा वो क्या होगा, सही होगा।
और अगर कोई कंक्लूजन से एक निकल कर आए और ज्ञान की बातें करने लगे, बेटा क्यों ऐसा कर रहे हो, समाज को गंदगी से फैला रहे हो ऑल, ये क्या बोलेंगे, निकल लो बेटा, बहुत कंटाप मारेंगे वो। Is that clear? तो नो के केस में जब कोई भी किन्हीं कॉन्सेक्यूटिव के बीच में कंक्लूजन अगर निगेटिव होता है तो वो सही होता है, लेकिन अगर वो पॉजिटिव होता है तो वो क्या होता है, डेफिनेट रॉन्ग होता है बच्चों, डेफिनेट रॉन्ग होता है। क्लियर है? आ जाओ, पहला देखो, नो नाइट आर यहां पर ड्रिंक, कह रहा कोई नाइट यहां पर ड्रिंक नहीं है। तो देखो नाइट और ड्रिंक के बीच क्या है, नो का रिलेशन है, आपके क्या है, कॉन्सेक्यूटिव है। मैंने क्या बोला, जितना भी निगेटिव बोलोगे सब कुछ क्या होगा, सही होगा। नो ड्रिंक आर नाइट, कह रहा कोई ड्रिंक नाइट नहीं, हाँ सही है sir. Some night are not drink, कह रहा कुछ नाइट ड्रिंक नहीं है, क्या लगा हुआ है, निगेटिव लगा हुआ है। और किसके बीच की बात हो रही है, इनके बीच की बात हो रही है, तो क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। कॉन्सेक्यूटिव के बीच में जितना निगेटिव सब सही, जितना पॉजिटिव सब गलत। ठीक है बच्चों, ये देखो some drink are not night, कह रहा कुछ ड्रिंक यहां पर नाइट नहीं है, ठीक है ना, कुछ ड्रिंक यहां पर नाइट नहीं है, ये वाला भी क्या हमारा सही हो गया। Some drink are not food, आप कह रहा है कोई भी ड्रिंक यहाँ पर फूड नहीं है, तो ये क्या है सर, अननोन है ना, और अननोन के लिए क्या बोलते हैं सर, कांट से मेरा। सम ड्रिंक आर नाइट, कह रहा कुछ ड्रिंक यहाँ पर नाइट, ये तो हमारा आ, क्या हो जाएगा, गलत, क्योंकि ये क्या है, पॉजिटिव है, ड्रिंक और नाइट के लिए क्या पॉजिटिव गलत। ऑल नाइट आर फूड, कह रहा पूरा नाइट यहाँ पर फूड, ये कॉन्सेक्यूटिव है, पॉजिटिव जितनी भी बातें होंगी सब क्या होंगी, रॉन्ग, ये वाला क्या हो गया, wrong. All drink are night, कह रहा ऑल ड्रिंक आर नाइट, यहाँ पर क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। सम ड्रिंक आर फूड, कह रहा कुछ ड्रिंक फूड है, अरे भाई कुछ कह नहीं सकते क्योंकि ये क्या है, अननोन है। ऑल फूड आर ड्रिंक, कह रहा ऑल फूड आर यहाँ पर क्या ड्रिंक, कुछ कह नहीं सकते, मतलब क्या हुआ, ये इसका आशय निकला। क्लियर है बात, हाँ या ना, जल्दी से बोलेंगे हाँ या फिर ना, ठीक है, समझ गए। नो का केस भी खत्म। नो का केस में क्या सबसे बढ़िया मजेदार है कि कभी भी कॉन्सेक्यूटिव के बीच में पॉसिबिलिटी कांट से में नहीं रॉन्ग होगा, ठीक है ना, हमेशा या तो सही या तो फिर गलत। अननोन के बीच में कांट से ही होगा हमेशा, ये बात ध्यान रखना, ठीक है ना। ये तो हो गए हमारे all some, some not and no के केसेस। अब हम चलते हैं फटाफट आगे की तरफ पढ़ने, क्या पॉसिबिलिटी। पॉसिबिलिटी लोगों को लगता हुआ है, हमारे लिए बउआ है। पॉसिबिलिटी लोगों को लगता हुआ है, लेकिन हमसे पढ़ने वालों के लिए क्या बउआ है, ठीक है। आ जाओ अब पॉसिबिलिटी में समझना, ठीक है। मैंने क्या बोला था, मैं सेशन को लाइक वाइक करने के लिए बिल्कुल नहीं बोलूंगा, ठीक है, बस आप पढ़ते रहो, दिमाग में घुसेड़ते रहो, अगर अच्छा हो गया ना सिलॉक तो उड़ा रहे होगे, ठीक है बेटा। चलो पॉसिबिलिटी समझना। आप जब कभी किसी चीज के लिए जब निश्चित होते हैं, डेफिनेट होते हैं, श्योर होते हैं, क्या उस चीज को कभी संभावना में देखते हैं आप? नहीं सर, नहीं सर। तो ये दोनों क्या है, डेफिनेट है। जब तुमने बोला हाँ हाँ बिल्कुल सही बात है, हाँ हाँ बिल्कुल गलत बात है, जब आप श्योर होते तभी तो बोल रहे होते ना। तो जब श्योरिटी से हो, जब निश्चित हो तुम, तो संभावना क्या होगी? नहीं होगी बॉस। लेकिन जब तुम कंफ्यूज होगे, इज दैट क्लियर? जब आप कंफ्यूज होगे, इसका मतलब क्या सर, संभावना से होगी।
जब आप कंफ्यूज होगे उस केस में संभावना आपकी पॉसिबल है। मुझसे कहते हैं कि बाहर आ, क्या बोलते हैं देखो दंगा हो रहा है, तो मैंने कहा संभावना है, बोला हाँ हो सकता है, क्योंकि हमें क्लियर नहीं है। जिस चीज के बारे में क्लियर नहीं है उसकी संभावना क्या होगी, क्लियर। तो कांट से की केवल पॉसिबिलिटी क्या होती है सही, बाकी जो डेफिनेट रॉन्ग डेफिनेट ट्रू होते हैं उनकी संभावना क्या होती है, रॉन्ग। क्लियर है? आइए एक एग्जांपल से समझते हैं, ठीक है। All A R B, all A R यहां पर क्या हो गया बच्चों, बी हो गया, ठीक है। सम बी आर यहां पर सी, कुछ बी यहां पर क्या हो गया, सी हो गया। अब अभी तक आप सॉल्व क्या करते थे, ये करते थे ना, अभी तक आप यही तो सॉल्व करते थे बच्चों। और आपको मैंने बताया था कि कितना कांड से भी है, जितना भी कांड से उसके आगे अगर पॉसिबिलिटी लग गई तो वो क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। क्लियर है बात? आ जाओ, यहां पर कह रहा है some A R B is a possibility, कह रहा है कुछ ए बी है, पहले आपने ये इतना सॉल्व किया, कुछ ए बी है, तो आपने जनरली अगर जनरल आपने एक कंक्लूजन में सॉल्व किया तो वो क्या हुआ, सही हुआ, हुआ ना। अभी हम पॉसिबिलिटी नहीं लगा रहे, अब नो बी आर सी, कह रहा कोई भी बी सी का ऐसा नहीं, अरे भाई कुछ हिस्सा तो बी का सी में, मतलब ये वाली बात क्या हुई, गलत हुई, ठीक है ना। फिर कह रहा सम ए आर सी, कह रहा कुछ ए सी है, सर इनके बारे में डेफिनेट नहीं कह पा रहे क्योंकि इनका रिलेशन डेफिनेट दिया नहीं है, और जब डेफिनेट रिलेशन हमारे स्टेटमेंट में नहीं दिया है तो हम क्या बोलेंगे, कांट से में रॉन्ग। और अभी अभी आपको सिखाएं साहब कि केवल और केवल जो अननोन होता है, डेफिनेट नहीं होता है, उसकी पॉसिबिलिटी केवल सही होती है, बाकी जो डेफिनेट उनकी पॉसिबिलिटी क्या होती है, रॉन्ग होती है। क्या होती है बच्चों, रॉन्ग होती है, ठीक है, डन, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, ठीक है ना, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, हो गया, हो गया, हो गया, हो गया, चलो ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, चलो डन, समझ गए, समझ गए। अब इसको अब देखते साथ कैसे उड़ाएंगे, जब कभी भी कोई भी कंक्लूजन अगर अननोन स्थिति में है तो पॉसिबिलिटी सही होगी, लेकिन जब नोन स्थिति में डेफिनेट है तो पॉसिबिलिटी रॉन्ग होगी। कैसे देखो बेटा, some A R B is a possibility, कुछ ए बी है, हाँ पता है, तो पॉसिबिलिटी क्या होगी, wrong. No B R C कह रहा कोई भी बी सी का हिस्सा नहीं है, तो मैंने कहा ये बात सरासर गलत है, मतलब क्या, मैं निश्चित हूं, और जब मैं निश्चित हूं डेफिनेट हूं तो पॉसिबिलिटी क्या, wrong. Some A R C is a possibility, कह रहा कुछ ए सी होने की संभावना है, मैंने कहा कुछ कह नहीं सकते, और जब कुछ नहीं कह सकते मतलब संभावना यहां पर क्या होती है, सही होती है। आई थिंक ये बात बिल्कुल अच्छी तरीके से क्लियर हो गया होगा। अब हम चलते हैं आगे की तरफ, अब हम चलते हैं आगे की तरफ, ठीक है। और आई थिंक कि आप लोग पॉसिबिलिटी में उस्ताद अब हो गए होंगे। मैं चाहूंगा कि फटाफट मुझे बताइए यहां पर पहला, दूसरा, तीसरा, यहां पर कौन सा सही कौन सा गलत है, फटाफट बताएं। मैं पानी पी लेता हूं, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, बताया।
चलिए, काफी गर्मी में मुझे क्लास लेनी पड़ रही है, ठीक है, क्योंकि जहां से भी क्लास मैं ले रहा हूँ वहां पर एसी नहीं है, इसमें पूरा पसीने से लथपथ हूँ, लेकिन नहीं, one shot बोला है तो कंप्लीट करूंगा, ठीक है ना, क्योंकि जब तुम मेहनत कर रहे हो तो मैं तो तुम्हारे लिए मेहनत करूंगा ही करूंगा, ठीक है। चलो बच्चों आ जाओ। सम ई आर एफ, तो यहां पर क्या कह रहा है, यहां पर कुछ ई, यहां पर एफ, सम एफ आर यहां पर जी, कुछ एफ यहां पर क्या जी। अब देखो some F R E is a possibility, कह रहा कुछ एफ ई है, हाँ ये बात तो सही है, जो सही है उसकी पॉसिबिलिटी क्या है बच्चों, रॉन्ग है, क्या है, रॉन्ग है, ठीक है बच्चों। एक बार प्लीज गुजारिश रहेगी इतनी केवल इस सेशन को एक बार सारे सारे लोग शेयर जरूर कर दें, एक बार एक प्लेटफॉर्म में शेयर जरूर कर दें जहां भी आप कर सकते हैं बच्चों, ठीक है, ठीक है बेटा। No G R F is a possibility, G यहां पर एफ यहां, कहता कोई भी जी एफ का हिस्सा नहीं है। अरे भाई साफ साफ दिख रहा है कि कुछ जी एफ है, तो ये कैसे कह सकता है कोई भी जी एफ नहीं है, मतलब डेफिनेट रॉन्ग, और जो डेफिनेट रॉन्ग है उसकी पॉसिबिलिटी क्या होती है, रॉन्ग होती है, ठीक है ना। सम ई आर जी, तो ई और जी के बारे में कह रहा है कुछ ई जी है, क्या संभावना है, तो ई और जी के बारे में हम क्या बोलेंगे, कांट से में रॉन्ग, और जो कांट से में रॉन्ग होता है उसकी पॉसिबिलिटी क्या होती है, जायज होती है मेरे भाई, जायज होती है। बोलो मजा आया? I hope कि सबको मजा आया होगा, I hope कि सबको मजा यहां पर आया होगा। डन, चलो नेक्स्ट आगे की तरफ बढ़ते हैं बच्चों, ठीक है, बढ़ते हैं आगे की तरफ और क्वेश्चंस पे हम डिस्कशन यहाँ पर बिल्कुल करेंगे। तो चलिए एक क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, मैं देता हूं यहाँ पे, और जल्दी से मुझे बताइए आंसर क्या होगा, जल्दी से मुझे बताइए इसका आंसर क्या होगा, जल्दी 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 फटाफट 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 जल्दी करेंगे। हाँ बिल्कुल साक्ष्य आप कह रहे हैं कि जो कांड से में रॉन्ग हो उसकी पॉसिबिलिटी सही कर देना, बिल्कुल बेटा। चलो okay okay done done done, आ जाओ। ऑल पिक्चर आर इमेजेस, कह रहा है यहाँ पर क्या ऑल पिक्चर, यहाँ पर क्या इमेजेस, ठीक है। फिर कह रहा है सम पिक्चर आर क्लिक, कह रहा है कुछ पिक्चर यहाँ पर क्या है क्लिक है, और सम फोटो आर क्लिक, कह रहा है कुछ फोटो यहाँ पर क्या है क्लिक है, ठीक है। ये पिक्चर है और ये फोटो है। सम इमेज बीइंग जब कभी भी आया पॉसिबिलिटी वाले केस में उसका कोई मतलब नहीं होता है। Some image click is a possibility. Some image click यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, सम इमेज क्लिक मतलब कि डेफिनेट है ना, तो पॉसिबिलिटी क्या होगी, रॉन्ग, क्या होगी, रॉन्ग। फिर यहाँ पर क्या कह रहा है, all photo click is a possibility, तो ऑल फोटो क्लिक याद रहे, लिख लेना कहीं कि सम के केस में अगर ऑल की पॉसिबिलिटी है तो वो सही होती है। रीजन क्या है आप सभी को पता है, इसका पॉसिबिलिटी डायग्राम क्या बनेगा, सी बराबर यहां पर क्या, यहां पर photo. Is that clear? This is the reason, ये रीजन है यहाँ पे, ठीक है। तो यहां पर सही कौन सा हुआ, दूसरा वाला, ठीक है। नेक्स्ट बच्चों, अब चलते हैं हम लोग यहाँ पर कहां चलते हैं, चलते हैं हम लोग यहाँ पर क्या, ओनली फ्यू केस की तरफ, ठीक है, ओनली फ्यू केस की तरफ, ठीक है, जो कि यहाँ पर काफी इंपॉर्टेंट केस माना जाता है, काफी ट्रेंड में रहता है, काफी पूछा जाता है। क्लियर है? तो चलो मैं बढ़ रहा हूं आगे की तरफ। ओनली फ्यू हो बच्चों या फिर ओनली अ फ्यू हो, डरने का नहीं, मुस्कुरा के आगे की तरफ बढ़ जाने का, ठीक है ना। चलिए, सो ओनली फ्यू वाई और जेड, मैं आपको पहले समझाता हूं बेसिक इसका क्या है। कह रहा है कि वाई का केवल कुछ हिस्सा यहां पर जेड में जाएगा, केवल कुछ वाई के घर के लोग जेड के घर जाएंगे। इसको ऐसा समझना, वाई के घर के केवल कुछ ही लोग जेड के घर जाएंगे। इससे क्या साउंड आ रहा है सर, अजम्पशन क्या है सर, कि कुछ लोग नहीं जाएंगे। फिर दूसरा कि सारे लोग वाई के घर के लोग जेड के घर में नहीं जाएंगे, यही तो बात आ रही ना सर। मैं कह दूं केवल कुछ ही लोग वाई के घर से जेड के घर जाना पसंद करते हैं, इसका मतलब कुछ लोग नहीं करते हैं। ओनली ने रिस्ट्रिक्ट कर दिया, डेफिनेट कर दिया, इसका मतलब कि पूरे के पूरे लोग कभी भी जेड के घर नहीं जा सकते। क्लियर है? क्लियर हो गया। ओनली फ्यू केस में हमेशा याद रखना, कंक्लूजन में, ओनली फ्यू केस में हमेशा याद रखना, कंक्लूजन में सम और सम नॉट ये दोनों ही सही होते हैं, सम और सम नॉट दोनों ही सही होते हैं, लेकिन जहां से जहां ओनली फ्यू दिया है वहां की तरफ, जैसे ओनली फ्यू वाई और जेड, तो वाई से जेड की तरफ कंक्लूजन में सम एंड सम नॉट दोनों ही यहां पर क्या हो जाएंगे, दोनों ही यहां पर सही हो जाएंगे, ये कहीं लिख लेना। लेकिन बच्चों यही चीज वाइस वर्सा में नहीं होती है। क्या बोल दो सर कि सम जेड आर वाई भी सही है, सम जेड आर नॉट वाई, तो सम जेड आर वाई सही है क्योंकि सब कुछ हिस्सा वाई में है, लेकिन ये कहना कि some Z are not Y, क्योंकि स्टेटमेंट ने क्या बोला था कि केवल कुछ ही वाई के घर के लोग जेड के घर जाना पसंद करते हैं, इससे ये कहीं भी नहीं झलक रहा है कि जेड के घर के कितने लोग वाई के घर जाना पसंद नहीं करते हैं। तो दैट इज वाई ये बात बिल्कुल याद रखिएगा कि ओनली फ्यू केस में आप वाई से जेड की तरफ सम एंड सम नॉट सही करते हैं, लेकिन जेड से वाई की तरफ केवल सम सही करते हैं, लेकिन सम नॉट जो होता है वो कांट से में क्या होता है, रॉन्ग होता है, कुछ कहा नहीं जा सकता है। आइए अब प्रोसीड करते हैं कंक्लूजन्स में, ठीक है। पहला बेटा सम वाई आर जेड, कुछ वाई जेड है, हाँ जी भाई बिल्कुल सही है। सम वाई आर नॉट जेड, कुछ वाई जेड नहीं है, हाँ ये भी सही। सम जेड आर वाई, कह रहा है क्या, कुछ जेड वाई है, हाँ ये भी सही। नो वाई आर जेड, कहता कोई भी वाई के घर का व्यक्ति जेड में नहीं है। बौरा गए हो क्या, साफ साफ लिख रहे हो तुम खुद कि कुछ लोग तो जा रहे हैं ना, इसका मतलब डेफिनेट रॉन्ग हो गया बच्चों ये। नो जेड आर वाई, कह रहा कोई भी जेड वाई का हिस्सा नहीं है, दिख रहा है भाई, आंख नहीं फोड़ लेंगे अपनी हम, का आपका क्या डेफिनेट रॉन्ग, कुछ तो हिस्सा जेड का वाई में है बच्चों, क्लियर है।
Some Z are not Y, कह रहा कुछ जेड यहां पर वाई का हिस्सा नहीं है। तो मेरे भाई अभी अभी सिखाया मैंने कि आप ओनली फ्यू केस में रिवर्स में जो सम नॉट होता है वो कांट से में रॉन्ग होता है, बिकॉज निश्चित नहीं कह सकते हैं। फिर देखो ऑल वाई आर जेड, कह रहा पूरा वाई जेड है, नहीं नहीं नहीं, वहां लिखा है सर कुछ ही केवल वाई के पार्ट जेड में जाएंगे, पूरे नहीं जाएंगे, डेफिनेट रॉन्ग है। ऑल जेड आर वाई, हाँ इसको समझ लेना, रिवर्स में आपको ये नहीं पता जेड के बारे में कि जो बचा हुआ पार्ट है जाएगा या फिर नहीं जाएगा, पूरा जा भी सकता है और इतना पार्ट नहीं भी जा सकता। <clears throat> तो ये कहना <clears throat> तो ये कहना कि all Z are Y can't say में रॉन्ग, क्योंकि इस पार्ट के बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता। इज दैट क्लियर? आया मजा? कंसेप्चुअल पार्ट चूंकि हम आपको पेड क्लास में पढ़ाते हैं, इनिशिएटिव लिया गया है कि आप लोग के लिए यहां पर वन शॉट में दे दिया जाए पूरा syllogism, ठीक है ना। मैं आपको लिटरली बता रहा हूं कि आप सारे सारे लोग जो यहां पर इस सेशन को देख रहे हैं, एक बार फिर से रिवाइज करना और फिर क्वेश्चन की प्रैक्टिस करना शुरू करना। कोई क्वेश्चन तुमसे ऐसा नहीं हो जो बन ना पा रहा हो, हर एक क्वेश्चन तुम बना पा रहे हो, फोड़ पा रहे हो, ठीक है ना। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, चलो बढ़ते हैं ये तरफ। अगला जो हमारा सेगमेंट है वो है ओनली केस। ओनली फ्यू समझ गए? ओनली फ्यू का मतलब क्या होता है? सम प्लस सम नॉट सही होता है एक्स से वाई की तरफ, लेकिन रिवर्स में केवल सम सही होता है। Some not can't say में wrong, all can't say में wrong, no definite wrong. Clear है? चलो बड़े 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 आ जाओ बेटा। ओनली केस इसे बोलते हैं हम लोग बड़े प्यार से कटप्पा केस। फेमस है, आप लोग देखते हो कि यूट्यूब में आप मेरी जो क्लास होती है सुबह नौ बजे रोजाना, उसमें आप लोग देखते होंगे कि वहां पर जब ओनली आता है तो लोग कटप्पा लिखना शुरू कर देते हैं, कटप्पा लिखना शुरू कर देते हैं। कटप्पा क्यों है आइए बताते हैं। ओनली केस ट्रेंड में है, देखने को मिलता ही मिलता है। इसको ऐसे समझते हैं, ओनली ए आर यहां पर बी, ठीक है ना, ओनली ए आर बी। अरे तुम लोग बेटा जग लो, कई टीचर आज जग रहे होंगे, ठीक है, तुम लोग आज जग लो, कई टीचर भी आज जग रहे होंगे, तो तुम तो जग ही सकते हो ना खुद के लिए, है ना। जब तुम्हारे लिए मैं सोचो किसी दूसरे के यहाँ से क्लास ले रहा हूँ मैं, अभी मुझे जाना है, मुझे नहीं पता ग्यारह बजे का साढ़े ग्यारह बजे क्या बजे, ग्यारह तो बज ही गया, मुझे नहीं पता, लेकिन भाई मैं कर रहा हूँ काम, कर रहा हूँ मेहनत केवल तुम्हारे लिए और तुम्हारे लिए, ठीक है ना। चलो ओनली ए और बी को हम कन्वर्ट यहां पर करेंगे, ठीक है। तो यहां पर देखो किसमें कन्वर्ट होता है, आप सभी को पता है, होता है सभी को पता है, क्यों होता है बस यही तो नहीं पता है सर, वही तो बताने में आपको आया हूं यहां पर, ठीक है ना। देखो ऑल बी यहां पर क्या कह रहा है, आर ए, लिख दिया मैंने, कोई दिक्कत? लिख दिया, बड़े प्यार से लिख दिया। क्या है सर इसका मतलब, राज क्या है इसका? अभी जब एक जनवरी को आरआरबी का रिजल्ट आएगा और फिर आपका वहां पर एक अप्रैल को जब आईबीपीएस का रिजल्ट आएगा, तो हम आप सभी के लिए फेलिसिटेशन करेंगे, फेलिसिटेशन प्रोग्राम में आपको बुलाएंगे। हो सकता है बैंक वाले हैं, एसएससी वाले हैं, रेलवे वाले हैं, कहां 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 तक के लोग आए मेरे भाई, ठीक है।
तो हम अपने ऑफिस बॉय को भेज करके बोलेंगे भैया जी जाओ, जितने भी लोग बैठे हुए हैं बैंकिंग वाले, कितने, जितने भी बैठे हैं बैंकिंग वाले, उनको कॉफी देकर क्या आओ, साथ में कुकीज देकर क्या आओ। तो कह रहा है कि साहब हम कैसे जाना कि कौन बैंक वाला है कौन बैंक वाला नहीं है। हम कहे बात तो तुम्हारा बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही, यू आर अ जेंटलमैन। तो उसने कहा साहब, उसके मेंटोस में निकले, मैंने उसको मिंटोस दी, मैंने कहा मिंटोस खा ले, और जैसे मेंटोस खाए उसके दिमाग की बात जल गई। कह रहा साहब आपके कहने का मतलब ये तो नहीं है। मैंने बोला यहां पर कि जाओ जितने भी बैंक वाले बैठे हुए हैं सबको कॉफी और कुकीज देकर के आओ। तो यहां पर क्या किया मैंने, ए जो दिख रहा है आपको यहां पर क्या, मैंने इसकी जगह रख दिया रेड और यहां पर बी की जगह रख दिया बैंकर्स। कोई दिक्कत तो नहीं है, गुस्सा तो नहीं होगा तुम लोग यहाँ पर हो जाते क्योंकि यहाँ पर है ना, यहाँ पर बी की जगह क्या रख दिया बैंकर्स, ए की जगह क्या रख दिया हम लोगों ने यहाँ पर रेड, ठीक है ना। तो मैंने उससे बोला कि जाओ जितने भी बैंकर्स हैं क्या दे क्या आओ, कॉफी और कुकीज। तो हम कैसे पहचानेंगे? मैंने कहा भाई सुनो, जितने भी बैंक वाले हैं, मैंने उससे बोला बेटा कि जितने भी बैंकिंग वाले हैं उन्होंने रेड कलर का कोट पहना हुआ है। क्या पहना हुआ है? रेड कलर का कोट पहना हुआ है, ठीक है ना। मैंने सिलवाया तुम सबके लिए जितने आ रहे हो, ठीक है। <clears throat> आओ बिल्कुल तुरंत थमा दिए, पहनो लाल कलर का कोट मेरे भाई, ठीक है ना, आ, लाल बादशाह बन जाओ बिल्कुल। तो जितने भी बैंकिंग वाले उन्होंने रेड कलर का कोट पहना हुआ है, तो उसको जब मिंटोस खिलाई तो उसको दिमाग में बत्ती जली, उसने क्या बोला पता है, सर ऐसा तो नहीं कहना चाहते हैं आप कि जित आप, मैंने ये कहा कि केवल जिन्होंने रेड पहना है वो बैंकर्स हैं, केवल रेड पहने, रेड कोट पहने हुए लोग क्या है, बैंकर्स हैं। तो उसने जब मिंटोस खाया तो उसने क्या बोला, सर कहने का मतलब ये तो नहीं है कि सारे बैंकर्स ने रेड कलर का कोट पहना हुआ है। मैंने कहा अरे वाह भैया, पकड़ पाए पकड़ पाए पकड़ पाए। मतलब क्या हुआ, कहने का मतलब ये हुआ कि ओनली का कन्वर्जन ऑल में होता है, एलिमेंट आपके स्वैप हो जाते हैं, ये बात याद रखिएगा, ठीक है ना। ए यहां पर, बी यहां पर, कंडीशन मैंने आपको समझा दी, क्यों क्यों होता है मैंने बता दिया, ठीक है ना। चलो ये हो गया। अब कटप्पा केस काहे कहते हैं भैया, कटप्पा केस काहे कहते हैं? कटप्पा केस इसलिए कहते हैं क्योंकि ओनली केस का जो ये सेकंड एलिमेंट होता है ये केवल और केवल एक का ही पार्ट हो सकता है, ए से ही रिलेट कर सकता है, किसी और से नहीं कर सकता है। कटप्पा ने क्या किया था, बाहुबली में अपनी गद्दी का चूंकि वो गुलाम था तो उसने क्या किया था, बाहुबली को याद है वाला सीन, तला, ता, तलवार ऐसे मार दी थी, राइट। तो क्या था वो कटप्पा था। इसमें आपका गाना वाला नहीं हिट होता, कौन सा गाना था कि मतलब ये बड़ा लॉयल होता है इसके लिए, इसके लिए वाला सॉन्ग था किसी और कहूं फिलहाल भी तेरा हो जाऊं, नहीं इसके लिए ये गाना फिट नहीं बैठता है, बिकॉज ये यहां पर क्या है, लॉयल है, किसके लिए, ए को लेकर के, ठीक है बच्चों। चलो आगे की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है ठीक है ठीक है। किसी और को लग रहा है कि ये रिकॉर्डेड क्लास है, अरे लगने दो यार, कुछ लोगों को लगना भी चाहिए, ठीक है। चलो अब यहां पर क्या होता है, ऐसी कंडीशन क्या होती है, ओनली केस क्यों फेमस है कि जो बी होता है, सेकंड एलिमेंट जो होता है, B can Never be a part of, never be a part of any other, any other element, any other element except A। मतलब मैंने ए और बी ले लिया यहाँ पे, ठीक है, कि बी केवल ए के साथ ही रिलेट करेगा, किसी और के साथ रिलेट नहीं करेगा, ठीक है बच्चों। आ जाओ, अब यहाँ पर इसका थोड़ा सा एग्जाम्पल मैं दे देता हूँ, बढ़िया, ठीक है। एक क्वेश्चन आपको मैं करा देता हूँ यहाँ पे, बताना। पॉसिबिलिटी को कैन भी बोलते हैं, कैन अगर बोलना है some A R C is a possibility, इसको ऐसे ही बोल सकते हैं some A can be C. Can का मतलब क्या होता है, पॉसिबिलिटी होता है, ठीक है बेटा। तो हमने क्या किया, एक स्टेटमेंट ये ले लिया, ओनली ए आर बी, क्या लिखेंगे, ऑल बी आर, यहां पर ए बोलेंगे, ठीक है। एक मैं और स्टेटमेंट ले लेता हूं, सम ए आर यहां पर क्या सी, सम ए आर यहां पर क्या सी ले लिया। अब मैंने कहा बच्चों कंक्लूजन में यहां पर कि some, some B R C is a possibility, बताओ आंसर क्या होगा, बताओ आंसर क्या होगा। Some B R C is a possibility, answer क्या होगा, मैं जानना चाहता हूं, जनता की आवाज मैं सुनना चाहता हूं कि क्या होगा, फटाफट बताएंगे बेटा, ठीक है। वेरी गुड, जनता की आवाज क्या है बस सुनना चाहता हूं, ठीक है। जल्दी जल्दी फटाफट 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 जल्दी से करेंगे, बताएंगे आंसर, ठीक है। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, जबरदस्त जबरदस्त, शाबाश, मजा आ गया, मजा आ गया, बहुत बढ़िया, क्या बात है, बहुत बढ़िया, मजा आ गया। आ जाओ, some B R C is a possibility, समझना, कह रहा है कुछ बी सी होने की संभावना है। अरे लाडले, बस यही तुम्हें देखना है कि ओनली केस का जो सेकंड एलिमेंट बी है ना, ये लॉयल है, मतलब लॉयल है, ये केवल और केवल ए से रिलेट करेगा, किसी और से रिलेट नहीं करेगा। तो सम बी आर सी जो है इज अ पॉसिबिलिटी, क्या डेफिनेट रॉन्ग, क्या हो गया, डेफिनेट रॉन्ग, हो ही नहीं सकता। समझ गए ओनली केस को कैसे करेंगे, समझ गए। तो ये आपका ओनली केस हो गया। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग यहाँ पर किसकी तरफ बच्चों, हम लोग चलते हैं एक क्वेश्चन की तरफ। आपको मैंने क्वेश्चन दिया हुआ है, सॉल्व करके बताइए आंसर क्या होगा। एक इसका क्वेश्चन ले लो, एक इसका क्वेश्चन ले लो, करके दिखा दो क्या हो जाएगा। चलो एक क्वेश्चन करके दिखा दो फटाफट, कम ऑन एवरीवन। चलिए बहुत बढ़िया, जबरदस्त, तरुण सलगोत्रा, अच्छा बेटा बहुत बढ़िया। I am Sona ma'am student, today I came to attend. क्या बात है, आपने तो आगे पूरा समा मान दिया है ना, बहुत बहुत स्वागत, आभारी है हम आपके बेटा। किसी से भी पढ़िए, मेन टारगेट है हमारा क्या, आपका सिलेक्शन, ठीक है, जो आपका सिलेक्शन वो हमारा सिलेक्शन, ठीक है। चलिए ओके, बहुत बढ़िया। सेशन को अब जितने साथी यहाँ जुड़े हुए काफी देर जो हो गए, जो बुजुर्ग हो गए होंगे, तो आप थोड़ा सा लाइक वाइक भी चमकाएंगे कि नहीं चमकाएंगे, केवल देखते रहेंगे बस, है ना। जिन्होंने अभी तक सेशन को थम्स अप नहीं किया एक बार कर दीजिए फटाफट, बराबर कर दीजिए यहाँ पर सारी चीजें, और जितने लोगों ने नहीं किया, ठीक है। चलो, फ्रेशर के लिए तो रामबाण है भाई, और जो फ्रेशर नहीं नॉन फ्रेशर कंफ्यूज है उसके लिए तो ये रामबाण का पापा है, ठीक है ना। चलो, only a few chain is screw, कह रहा है केवल कुछ ही चेन यहाँ पर स्क्रू का हिस्सा है। मैं कहा ठीक है भाई पकड़ लेते हैं, कहां से कहां है वो आप एरो जरूर लगाया करो, कभी कंफ्यूज नहीं होगे। ओनली स्क्रू इसकी का मतलब ऑल की स्क्रू, तो की कहां पर आ गया, यहां पर आ गया। ये कटप्पा है, केवल स्क्रू से रिलेट करे, किसी और से नहीं। ऑल आर्म स्क्रू कह रहा है ऑल आर्म, यहाँ पर स्क्रू, आर्म कहां जाएगा, इसके अंदर ही आ जाएगा, ठीक है। चलो, पहला कहता है all key can be arm, कह रहा है कि पूरा की क्या आर्म हो सकता है, नहीं हो सकता, क्योंकि की केवल स्क्रू का पार्ट हो सकता है, किसी और का नहीं हो सकता है, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट कहता है all chain can be, can be का मतलब संभावना, कि all chain can be screw, क्या पूरा चेन, क्या पूरा चेन स्क्रू हो, आ, हो सकता है। ऊपर लिखा था सर जी कि ओनली फ्यू चेन स्क्रू, तो पूरा चेन कभी स्क्रू नहीं हो सकता, मतलब पहला भी गलत और दूसरा भी गलत, मतलब क्या आंसर आ गया डी वाला, ठीक है। चलो अब चलते हैं आइदर और केस की तरफ, या तो या तो या तो। Last case of this class guys क्या होगा समझना, ठीक है। यहां पे समझना समझना आप लोगों को, आइदर और केस क्या होता है। आइदर और वो कैसे समझो, ऐसे समझो, समझो मान लीजिए ये है गिल्लू और ये है कालिया, दो लोग हैं, ठीक है ना, ये दो भाई हैं गिल्लू और यहाँ पर क्या ये कालिया, ठीक है ना। इनके घर आ, मतलब कि बुआ के घर शादी पड़ी, ठीक है ना, जो बुआ जी हैं उनके घर क्या है, शादी है। बड़े खुश थे लोग यार, गिल्लू बोले कालिया कपड़े लेने चलना है, क्योंकि बुआ घर क्या है, शादी। तो पापा जब पैसा मांगने गए कि पापा पैसा दे दो, जाना है, लिंकी दीदी की शादी है, तो पापा कहते सुनो बेटा जाएगा तो कोई एक लोग। अब दोनों कंफ्यूज हैं, अब दोनों क्या हैं, कंफ्यूज हैं भैया, दोनों कंफ्यूज हैं कि अब कौन जाएगा, कौन जाएगा। तो यहां पर केस कैसा हो गया कि अब इन दोनों में से कोई एक जाएगा, अगर ये गया तो ये हंड्रेड परसेंट नहीं जाएगा, और अगर ये गया तो ये हंड्रेड परसेंट नहीं जाएगा। Is that clear? This is called either or case, this is called either or case बच्चों, ठीक है। आ जाओ, कभी भी किसी भी स्टेटमेंट के बिहाफ में कोई भी स्टेटमेंट मान लीजिए दिया हुआ है, आपको कंक्लूजन यहां पर दिया गया पहला और यहां पर दूसरा, तो कह रहा है कि both the element of two given conclusion must be same, तो दोनों ही कंक्लूजन में दिए गए आपके एलिमेंट सेम होने चाहिए। जैसे सम ए आर बी, यहां पर भी आपका नो ए आर बी, तो एलिमेंट ए और बी सेम है। दूसरा, both the conclusion must be wrong, definite wrong नहीं सर जी, अगर डेफिनेट रॉन्ग हो जाएगा, दोनों ही नहीं जाएंगे तो जाएगा कौन? आइदर और लगाने के लिए एक को जाना पड़ेगा और एक को नहीं जाना पड़ेगा, ठीक है। दोनों कैसे होने चाहिए? कांट से में रॉन्ग। देखो कांट से फिर से आया यहाँ पर काम आया, कांट से में क्या होना चाहिए? रॉन्ग होना चाहिए। और तीसरा है कॉम्प्लीमेंट्री पेयर होना चाहिए, केवल दो ही कॉम्प्लीमेंट्री पेयर होते हैं, सम नो, और दूसरा होता है ऑल एंड सम नॉट। अगर कोई बोले सम सम नॉट तो बोल देना निकल लो, क्यों? प्रूफ करके तुमको देंगे हम, ठीक है ना, प्रूफ करके तुमको देंगे, जो प्रूफ चाहता है वो यहां पर जुड़ा रहे, ठीक है ना, ठीक है। चलो बेटा, अब यहां पर हमने अप्लाई किया किस पे? इस पे। आओ अप्लाई करके दिखाते हैं। सम डब्ल्यू आर यहां पर एक्स, कह रहा कुछ डब्ल्यू यहां पर बच्चों क्या एक्स हो गया, ठीक है। ये कह रहा है सम एक्स आर यहां पर क्या यू हो गया। समझने का पहला कहता है सम डब्ल्यू आर यू, पहला कहता है सम डब्ल्यू आर यू, कह रहा कुछ डब्ल्यू यहां पर यू है, ठीक है। ये क्या हो जाएगा? कांट से में रॉन्ग हो जाएगा। क्या हो जाएगा? कांट से में रॉन्ग, क्योंकि इसके बारे में डेफिनेट नहीं कह सकते ना। नो डब्ल्यू आर यू, तो यहां पर क्या डब्ल्यू आर यू के बारे में कांट से में रॉन्ग। बच्चों आप खुद देखिए, डब्ल्यू एंड यू क्या है, देखा आपने, डब्ल्यू एंड यहां पर यू, ये दोनों ही क्या है? सेम एलिमेंट है। डब्ल्यू यू क्या है? सेम एलिमेंट है। पहली कंडीशन हमारी क्या थी कि दोनों एलिमेंट सेम होने चाहिए। चलो दूसरी कंडीशन क्या थी? दोनों हमारे कांट से में क्या होने चाहिए? रॉन्ग होने चाहिए। दूसरी कंडीशन फुलफिल। और तीसरी कंडीशन थी या तो सम नो का कॉम्प्लीमेंट्री पेयर हो या फिर ऑल सम नॉट का। तो देखो यहाँ पे सम और नो का कॉम्प्लीमेंट्री पेयर है, यहाँ पे क्या बन जाएगा साहब? आइदर और। क्या बन जाएगा? आइदर और बन जाएगा। पहला या फिर यहाँ पर दूसरा क्या बन जाएगा? आइदर और बन जाएगा, ठीक है ना, ठीक है। रंजीत इसके बाद नहीं होगा, अब पांच में से एक गलती होती है, मैं आप ही की बात तो बता रहा हूं यहाँ पे, अब इसके बाद नहीं होगा, ठीक है। सेम यहाँ पर देखो यही स्टेटमेंट है, कंक्लूजन पहला और ये दूसरा। ऑल डब्ल्यू आर यू, कह रहा पूरा डब्ल्यू यहाँ पर यू है, कांट से में wrong. Some W are not U, कह रहा कुछ डब्ल्यू यहाँ पर यू नहीं है, कांट से में यहाँ पर रॉन्ग। अब ये देखो यहां पर क्या हुआ, डब्ल्यू एंड यू ये क्या है? सेम एलिमेंट है दोनों में, दोनों कांट से में क्या है? रॉन्ग है। तीसरा क्या है बच्चों? ऑल और सम नॉट का कॉम्प्लीमेंट्री पेयर है। तीनों कंडीशन फुलफिल हो रही है, मतलब क्या बन जाएगा? आइदर और। आपको एक बात पता है कि आइदर और ये तो चलो किताबी भाषा हो गई, आखिरकार आइदर और होता क्यों है? What is the logic behind it? इसके पीछे का लॉजिक क्या है? आइए ऐसा लॉजिक दूंगा ना आपको मजा आ जाएगा, शायद आज से पहले कभी आपने देखा ही नहीं होगा, लेकिन आपको बताया नहीं होगा, क्योंकि syllogism आपका प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है यार, प्रैक्टिकल टॉपिक है, जितना प्रैक्टिकल करो उतना निकल कर सामने आएगा, ठीक है ना। आइदर और कंडीशन कह रही थी कि अगर ये गया तो ये नहीं जाएगा, अगर ये सही है तो ये डेफिनेट रॉन्ग होना चाहिए, और ये सही है तो ये डेफिनेट रॉन्ग होना चाहिए, ठीक है। तो आइदर और कंडीशन क्या होती है मैं आपको बताता हूं, प्रूफ करके दिखाता हूं, ठीक है। अब प्रूफ करके दिखाता हूं, आ जाओ। ये तो किताबी भाषा हो गई, हमने कर दिया। क्यों सम और सम सम नॉट का कॉम्प्लीमेंट्री पेयर क्यों नहीं बनता है, आज आप वो भी जान जाओगे। हमेशा परेशान रहते हो ना यार उन्होंने तो ये बताया था, उन्होंने तो ये बताया था, इज दैट क्लियर? आज आप यहां पर जान जाएंगे कि क्यों आखिरकार ऐसा होता है, ठीक है। आ जाओ।
आ जाओ बेटा, ठीक है, आ जाओ। अब यहां पर सीखेगा आप, अब मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखा रहा हूं। पहला वाला जब आपने सॉल्व किया तो क्या है, कांट से रॉन्ग, दूसरा वाला है कांट से रॉन्ग। लेकिन आप सोचो डब्ल्यू यू के लिए या तो पॉजिटिव सिचुएशन होगी या तो निगेटिव, या मान सकते हैं। स्टेटमेंट ने हमको क्या बताया, स्टेटमेंट ने हमको दिया कि भैया हम कुछ कह नहीं सकते। स्टेटमेंट ने हाथ ऐसे खड़े कर लिया, ऐसे खड़े कर लिया, ऐसे हिलने लगा, मतलब वो खत्म हो गया। अब हमने डब्ल्यू और यू के लिए कहा यार कुछ तो होगा, या तो पॉजिटिव या तो निगेटिव। अब हमने यहां पर क्या किया, पहले वाले को सही मानते हुए, पहले वाले को सही मानते हुए डायग्राम बनाया, क्योंकि आइदर और क्या कहता है बेटा, आइदर और कहता है अगर ये सही है तो डेफिनेटली ये इस पे क्या होगा, रॉन्ग होगा। अगर ये सही है तो लाजमी सी बात है इससे कंपेयर करने में ये क्या होगा, रॉन्ग होगा। अगर ये जाएगा तो ये नहीं जाएगा निश्चित तौर पे, अगर ये गया तो फिर ये नहीं जाएगा, ठीक है। तो देखो पहले वाले को सही मानते हो, चूंकि इसने कांड से आंसर दे दिया, उसने हाथ खड़े कर लिए, लेकिन हम अब देख रहे हैं कि कुछ तो हो सकता है। तो पहले वाले को सही मानते हुए क्या बनाया, सम डब्ल्यू आर यहां पर यू बनाया, क्या बनाया, सम डब्ल्यू आर यहां पर यू। अब दूसरा वाला जो है वो पहले वाले पे आपको अप्लाई करना है, ठीक है। अब दूसरा वाला जब आप पहले वाले पे अप्लाई करोगे तो वो क्या होना चाहिए, डेफिनेट रॉन्ग होना चाहिए। कैसे आओ, नो डब्ल्यू आर यू, कह रहा कोई भी डब्ल्यू यू का हिस्सा नहीं है, तो क्या हुआ, ये बात निश्चित तौर पे गलत है। आइदर और केस क्या कहता है साहब, अगर ये जाएगा तो ये निश्चित तौर पे उस पर नहीं जाएगा, और अगर ये गया, अब हम इसको दूसरे वाले को सही मानते हुए, अब हम दूसरे वाले को सही मानते हुए डायग्राम बना रहे हैं। नो डब्ल्यू यहां पर क्या हो गया, यू हो गया। अब हम दूसरे वाले को सही मान के डायग्राम बना रहे हैं और पहला वाला इस पे अप्लाई कर रहे हैं, किस पे, इस पे अप्लाई कर रहे हैं। ये कहीं नहीं पढ़ा होगा आपने। सम डब्ल्यू आर यू कि कुछ डब्ल्यू यू का हिस्सा है, तो क्या हो गया, निश्चित तौर पे गलत। Sir this is the practically proven, this is the practically proven कि क्यों आइदर और केस बनता है वाया द वेन डायग्राम, ठीक है। ये तो मैं कोई बताता नहीं है। Is that clear, समझ में आ गई बात? ओके, यही चीज आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। सेम इसने क्या दिया, कांट से में रॉन्ग, कांट से में रॉन्ग। अब क्या हुआ कि अब उसने तो अपने कांट से बोल दिया, मतलब उसका काम खत्म हो गया। मैंने भाई डब्ल्यू और यू के लिए कुछ तो होगा पॉजिटिव या निगेटिव, तो मैंने पहले वाले को सही मानते हुए डायग्राम बनाया और डब्ल्यू आर यहां पर क्या बनाया, यू बनाया, बनाया, और दूसरा वाला आपने इस पर अप्लाई कर दिया, सम डब्ल्यू और नॉट यू, कुछ डब्ल्यू यू नहीं है, तो क्या हुआ, निश्चित रूप से गलत, निश्चित रूप से क्या हुआ, गलत। अब दूसरे वाले को सही मानते हुए मैंने क्या बनाया, डायग्राम बनाया, सम डब्ल्यू, क्या बोला, some W are not U बनाया। तो पहला वाला जब आपने अप्लाई किया, पहला वाला इस पर आपने अप्लाई किया, तो पहला वाला क्या कह रहा है, ऑल डब्ल्यू आर यू। आपको पता है ना कि कुछ ही डब्ल्यू का हिस्सा यू में है, तो ये कहना कि पूरा डब्ल्यू यू होगा निश्चित तौर पर नहीं होगा। Sir this is practically proven either or, literally I am telling you कि आपको ये जो प्रूफ मैंने दिया है ना, जबरदस्त प्रूफ है। और अब मैं दिखाने जा रहा हूं कि सम और सम नॉट के बीच आइदर और क्यों नहीं बनता है, सम और सम नॉट के बीच आइदर और क्यों नहीं बनता है। आइए सिखाता हूं, ठीक है ना, ठीक है, ठीक है, सिखाता हूं। ये मैं हटा दूं पहले, चलिए ये मैं हटा देता हूं पहले। सम सम नॉट के बीच आइदर और केस क्यों नहीं बनता है वो आप देख लीजिए। यहाँ पे मैंने यहां पर ले लिया कंक्लूजन, मैंने यहां ले लिया सम।
ए आर सी, ठीक है, सॉरी ये ले लेता हूँ, डब्ल्यू आर यू है ना, सम डब्ल्यू स्टेटमेंट यही चलेगा, सम डब्ल्यू आर यहाँ पर यू, पूरा पसीने से नहा गया मैं भाई, some W R not U. मान लीजिए मैंने ये दो कंक्लूजन ले लिए, ठीक है, क्या ले लिए, कंक्लूजन, ठीक है। पहला वाला सॉल्व किया some W R U can't say में रॉन्ग, दूसरा वाला सॉल्व किया कांट से में रॉन्ग। बोलो क्लियर है बात? हाँ जी सर क्लियर है, ठीक है। अब मैंने क्या किया यहाँ पे, अब मैंने क्या किया यहाँ पे, आ, देखा कि दोनों ने, दोनों का आंसर कांट से आ गया, डब्ल्यू और यू के लिए कुछ तो होगा पॉजिटिव या नेगेटिव, चेक किया मैंने यहाँ पे, और जब चेक किया तो यहाँ पर क्या किया, पहले वाले को सही मान के डायग्राम बनाया, सम डब्ल्यू आर यहाँ पर क्या लिखा, यू लिखा। अब जब दूसरा वाला इस पे अप्लाई किया कि some W R not U, तो आप खुद बताना कि कुछ डब्ल्यू का हिस्सा यू में नहीं, ये क्या वेकेंट स्पेस की बात हो रही है ना, इसका मतलब क्या हो जाएगा, कांट से में रॉन्ग। साहब आइदर और केस कहता है अगर पहला वाला तुमने सही माना है तो दूसरा वाला अप्लाई करने पे उस पर वो डेफिनेट रॉन्ग आना चाहिए। कांट से का मतलब होता है हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। This is the reason behind के सम सम नॉट का आइदर और केस क्यों नहीं बनता है। मजा आया, मजा आया? ये हो गया सम सम नॉट, समझ गए यहाँ पर, आज को टेंशन नहीं होगी। अब यहां पर मैं दिखाता हूं रिवर्स एलिमेंट वाला केस, रिवर्स एलिमेंट वाला केस, ठीक है ना। रिवर्स एलिमेंट वाला जो केस होता है उसमें आपने देखा होगा कि आ, सम और नो के केस में अगर एलिमेंट फ्लिप कर जाते हैं तो फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर मान लीजिए कि आपका यहां पर ऑल और सम नॉट के केस में एलिमेंट फ्लिप कर गए तो वो आइदर और नहीं बनता। आइए बताता हूं। सम एम, चूंकि ये आपका स्टेटमेंट है, ऑल एम यहां पर क्या हो गया, एन हो गया, सम एन यहां पर क्या हो गया, एल हो गया, ठीक है। अब आपने पहले वाले को रखा सम एम आर एल, तो क्या हो गया, कांट से में wrong, no L R M can't say में रॉन्ग। अब M L M L element तो सेम है ना। अब देखा जाए कि भाई हो सकता है पॉजिटिव हो या हो सकता है नेगेटिव, और चेक करते हैं। जब चेक किया मैंने, क्योंकि इसलिए तो आपने जवाब दे दिया कांट से रॉन्ग, तो पहले वाले को सही मानते हुए मैंने डायग्राम बनाया, सम एम आर यहां पर क्या लिखा, एल लिखा, दूसरा वाला इस पे अप्लाई कर दिया, ठीक है, कि नो एल आर एम, कोई भी एल एम का हिस्सा नहीं होती। ये वाली बात क्या है, निश्चित रूप से गलत हो गई, बोलो आया ना। और जब आपने पहले दूसरे वाले को सही मानते हुए कि नो एल यहां पर क्या एम डायग्राम बनाया और पहले वाले को अप्लाई किया कि सम एम आर एल, कुछ एम एल है, तो निश्चित रूप से वाली बात क्या गलत है। आपको पता है कि जब इसको सही मानने पे ये डेफिनेट रॉन्ग आ रहा हो, इसको सही मानने पे ये डेफिनेट रॉन्ग आ रहा हो, तो ये आपका आइदर और केस बनता है, क्लियर है। लेकिन ऑल सम नॉट के केस में देखो यहाँ पे ऑल एम आर एल, तो यहाँ पर कांट से में wrong, some N some L R not M can't say में रॉन्ग, बोलो क्लियर है बात, है ना। पहले वाले को आप सही मानते हुए डायग्राम मैंने बनाया कि ऑल एम आर यहां पर क्या प्रूफ लो ना यार, प्रूफ पे बातें करेंगे, हम बातें नहीं करेंगे। Some L R not M, कुछ एल एम का हिस्सा नहीं है, अब इसको अप्लाई कर रहे हैं, कुछ एल एम का हिस्सा नहीं है। भाई साहब ये जो कुछ हिस्सा एल का एम में नहीं, तुम इसकी बात करोगे ना तो क्या आएगा, कांट से में रॉन्ग आएगा। साहब आइदर और केस अगर पहला आपने सही मान के बनाया है तो दूसरा उस पर डेफिनेट रॉन्ग होना चाहिए, कांट से रॉन्ग वाला नहीं चलेगा। दिस इज द रीजन कि सर ये हो जाता है आपका ऊपर वाला आइदर और फ्लिप करने पे, और ये क्या हो जाता है, नाइदर नॉट, नाइदर नॉट, क्या हो जाता है, नाइदर नॉट। आई थिंक ये बात समझ में आ गई होगी, ठीक है ना, ये बात समझ में आ गई होगी। तो ये था कंप्लीट बेसिक, ठीक है ना, जो बिल्कुल आपको मैंने यहाँ पर बताया, कंठस्थ करा दिया, हर एक चीज मैंने क्लियर करा दी, ओके। और अब मैं आपसे जो है ना एक क्वेश्चन पूछना चाहता हूं यहाँ पे, मुझे बताना आप लोग। चलो इसमें ले लेते हैं, कहाँ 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 कैसे आएगा, नहीं ऐसे नहीं है, अच्छा ये ठीक है। एक क्वेश्चन पूछ रहा हूं मैं आपसे, उसका आंसर देना बस, ठीक है। एक क्वेश्चन पूछ रहा हूं, आप उसका आंसर मेरे को करेंगे तो मुझे बड़ा मजा आएगा, ठीक है। चलो आ जाओ, समाप्ति करेंगे इससे। मान लीजिए लिखा हुआ है सम ए आर यहाँ पर बी, और दूसरा लिखा हुआ है यहाँ पर क्या कि नो बी आर यहाँ पर, ठीक है। पहला कंक्लूजन कहता है, ठीक है ना, कि 50% B R A, 50% B R A, और दूसरा कहता है यहाँ पे some A are not C. चलिए इसका आंसर बता दो बाबू, चलो इसका आंसर बता दो, कुछ नया सीखोगे फिर से आप, ठीक है। चलिए, ऑल नो का कॉम्प्लीमेंट्री पेयर नहीं बनता है बेटा, ऑल नो का कॉम्प्लीमेंट्री पेयर नहीं बनता है। करेंगे। रंजीत सिंह की गजब सर जी, आज कंसेप्ट क्लियर हो गया, आइदर और में ही फंसता था, थैंक्स अ टन। चलो बहुत बढ़िया, ये कंप्लीट क्लास होती है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है सर। चलिए आइए बात करते हैं, इसका आंसर यहाँ पर क्या होगा। देखो बच्चों, अब यहाँ पर क्या किया होगा, सम ए आर बी आपने डायग्राम ऐसे बनाया होगा कि कुछ ए यहाँ पर बी का हिस्सा है, और ये नो बी आर सी कि कोई भी बी यहाँ पर कह रहा है किसी का हिस्सा नहीं, ठीक है भाई, बहुत बढ़िया, जबरदस्त जबरदस्त, ठीक है ना, ओके। चलो अब पहला कहता है फिफ्टी परसेंट बी आर ए। मैंने आपको बताया था ना कि जब सम का केस में बता रहा था कि सम आ, को 0.1% से लेकर के 99.9% तक बोलते हैं, लेकिन कब कैसे बोलते हैं, कब किसका यूज कहां होता है, ये मैंने कहा था आपको बताऊंगा, ठीक है। तो बहुत सारे लोग आप में से इस 50% को क्या लिख दिए होंगे, सम, और अब पढ़ा होगा सम बी आर ए, कुछ भी ए तो क्या बोल दिया होगे, एकदम सही, यहां पर आपका पहला वाला। यही तो क्यों बच्चों, यही तो क्यों है, कुछ ना कुछ तो जबरदस्त देंगे हम आपको। याद रखिएगा यहां पर आप लोग गलत हो जाते हैं। इसका आंसर होता है कांट से में रॉन्ग। क्या होता है इसका आंसर, कांट से में रॉन्ग। क्यों सर ऐसा क्यों होता है, रीजन दो, रीजन देंगे ना, हर चीज का रीजन देंगे बच्चों।
Some A are not C. अब इसे देखो, ए यहां पर सी यहां पर, कहने को तो यहां पर अननोन है, मतलब क्या अननोन रिलेशन है, लेकिन इसको कहते हैं indirect relation. Some A are not C. A का कुछ हिस्सा किसमें है? अब देखो यहां पर गौर से, ए का कुछ हिस्सा किसमें है? बी में। बोलो हाँ जी सर बी में। किसमें है? बोलो सर बी में है। और यहां पर कहता है कि बी पूरे का पूरा यहां पर क्या कहता है? सी में नहीं है। बी पूरे का पूरा किसमें नहीं है? सी में नहीं है। क्लियर है? तो यहां पर यह हुआ कि बी का जो ये वाला हिस्सा है ना, जो ए का है वो भी सी में नहीं होगा। तो ये एक क्लेम कर सकता है ना कि मेरा कुछ हिस्सा, क्या मेरा कुछ हिस्सा सी में नहीं है, ये वाली बात क्या है? सही है। ये डायरेक्ट इसका रिलेशन नहीं था, इसकी वजह से रिलेशन यहां पर बन गया, ठीक है ना। Is that clear? कोई दिक्कत, समस्या, परेशानी नहीं सर, ठीक है। पहला वाला सर परेशानी है, थोड़ा दूर करिए, कांट से मैं रॉन्ग क्यों, आओ सिखाते हैं। यदि मैं कहता हूं कि इस बॉटल में, इस बॉटल में कुछ पानी है, मैंने बोला some water in a bottle, right, इस बॉटल में कुछ पानी है, तो अगर कोई मुझसे कहे कि इस बॉटल में 50% पानी है, क्या आप उस कुछ के आधार पे क्या प्रतिशत, जो कि कुछ क्या होता है, सम क्या होता है, अनसर्टेन, प्रतिशत क्या होता है 50% डेफिनेट मतलब सर्टेन, क्या आप कुछ के आधार पे प्रतिशत निश्चित कर सकते हो? तो आप क्या बोलोगे? नहीं सर। कर सकते हो क्या? बताओ। नहीं सर। कर सकते हो क्या? नहीं सर। गाइस यहां पर अगर आपका स्टेटमेंट अनसर्टेन है, क्या है? अगर स्टेटमेंट आपका अनसर्टेन है, यहां देखो ए और बी के लिए आपका स्टेटमेंट क्या है? अनसर्टेन है, और 50% की चीज क्या होती है? सर्टेन होती है। हमेशा याद रखिएगा, कभी भी कोई भी अनसर्टेन स्टेटमेंट कभी भी सर्टेन कंक्लूजन को सही नहीं कर सकती या डेफिनेट नहीं कर सकती। लेकिन अगर उल्टा होता, आपके स्टेटमेंट में यहां पर होता कि 50% ए आर बी अगर यहां होता और कंक्लूजन आपका यहां पर मुझसे पूछा जाता कि सम बी आर ए, तो मैं हंसता हुआ कहता कि हाँ जी हाँ एकदम सही है, क्योंकि सर निश्चित किया गया है इसमें 50% पानी है, और अगर बगल वाला पूछेगा इसमें कुछ पानी तो मैं बोलूंगा हाँ है। लेकिन अगर यह कहा जाए कि इसमें कुछ पानी है और बगल वाला कहे कि इसमें 50% पानी है तो मैं क्या बोलूंगा? कुछ कह नहीं सकते सर, क्योंकि वो कुछ बोला है, कुछ के लिए हम निश्चित नहीं कर सकते कि वो 50% ही होगा। That is why answer would be can't say wrong, which is very important, ठीक है, which is very important. I think आप ये बात समझ पाए होंगे, ठीक है, ये बात आप समझ पाए होंगे, ठीक है। ये कंसेप्ट का फोटो ले लो, स्क्रीनशॉट ले लो, ताकि आपके पास बना रहे बेटा, ठीक है ना, बना रहे। आगे बढ़ूं, चलो आगे बढ़ता हूं, ठीक है, आगे बढ़ता हूं, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। चलो अब हम बात कर लेते हैं यहां पर कुछ, यहां पर निगेटिव पॉसिबिलिटी रिलेटेड क्वेश्चंस, ठीक है, ये भी सीख लो, लास्ट है ये negative possibility related question last है, ठीक है। देखो बेटा यहां पर कभी भी कैन नेवर अगर जैसा पर्टिकुलर आपको यहां पर मिल जाए किसी भी कंक्लूजन में, तो क्या करते हैं, आइए मैं आपको सिखाता हूं। सबसे पहले डायग्राम बना लो। नो फ्लिपकार्ट, क्या बोला मैंने यहां पर, नो फ्लिपकार्ट, यहां पर अमेज़न, क्या बना लिया, नो फ्लिपकार्ट, यहां पर अमेज़न, ठीक है ना। यहां कह रहा है some Amazon are not Myntra, कह रहा है कुछ अमेज़न यहां पर क्या कह रहा है, मिंत्रा का हिस्सा नहीं है, ठीक है ना। फिर कह रहा है ऑल मिंत्रा आर यहां पर स्नैपडील, ऑल मिंत्रा यहां पर क्या हो गया, स्नैपडील। ये आपका स्टेटमेंट है, क्या है ये आपका स्टेटमेंट है। अब हमेशा याद रखना, जब कभी भी कैन नेवर प्रूव कर रहे हो, हिंदी में क्या कहना चाहता है कि सभी स्नैपडील कभी भी फ्लिपकार्ट नहीं हो सकता, मतलब पूरा स्नैपडील कभी भी फ्लिपकार्ट नहीं हो सकता। जब कभी भी फिलिप स्नैपडील और फ्लिपकार्ट के बीच अननोन रिलेशन हो, मेरी बात को गौर सुनना, जब कभी भी कैन नेवर हो और जब कभी भी जिनके बीच कैन नेवर है उन एलिमेंट के बीच अगर अननोन रिलेशन है, अगर अननोन रिलेशन है, क्या बोला, अगर अननोन रिलेशन है, अननोन रिलेशन है, है ना, तब स्टेटमेंट से जाकर पूछना, जाकर पूछना, क्या पूछना, क्या, क्या ये, क्या ये संभव है, क्या ये पॉसिबल है, इज दैट क्लियर? अगर आपके स्टेटमेंट ने, अगर आपके स्टेटमेंट में बोल दिया कि हाँ ये संभव है, ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। अगर स्टेटमेंट ने बोल दिया हाँ ये संभव नहीं है, तो ये क्या हो जाएगा, सही। लेकिन कब, जब यहां पर अननोन रिलेशन हो स्नैपडील और किसके बीच, फ्लिपकार्ट के बीच। लेकिन अगर डेफिनेट रिलेशन, निश्चित रिलेशन है, तो आप जाके मत पूछना, डायरेक्ट चेक करना। कैसे, आओ देखते हैं। स्नैपडील यहां पर है और फ्लिपकार्ट हमारा यहां पर है, इनके बीच कैसा रिलेशन हुआ, अननोन रिलेशन। तो कह रहा पूरा स्नैपडील कभी भी फ्लिपकार्ट नहीं हो सकता। मेरी बात समझना, मैंने जाके पूछ डाला क्योंकि अननोन थे कि बताओ स्नैपडील, क्या पूरा स्नैपडील फ्लिपकार्ट हो सकता है? तो भाई देखा ये अननोन है और अननोन में जो पॉसिबिलिटी होती है वो क्या होती है, सही होती है। मतलब ये क्या हुआ कि पूरा स्नैपडील फ्लिपकार्ट हो सकता है, इसका मतलब ये क्या हुआ, झूठा। क्या हुआ, झूठा, लॉयर। क्या हो गया, लायर। क्या हो गया, लायर। लॉयर नहीं, वकील नहीं बनाना इसको, लायर, ठीक है ना, समझ गए। लेकिन अगर डेफिनेट रिलेशन है, अननोन नोन रिलेशन है, तो आप डायरेक्ट चेक करेंगे। लेकिन अगर अननोन रिलेशन है तो जाके केवल इतना पूछ लेना कि क्या यह संभव है। अगर संभव है तो ये गलत है, और हाँ अगर संभव नहीं है तो ये क्या है, सही है। मेरी बात समझ गए होगे, लिख लो कहीं, लिख लो बेटा, सिंपल। अगर नोन अननोन रिलेशन है, ठीक है, और अगर नोन रिलेशन है तो मत पूछना, डायरेक्ट चेक करना। All Myntra can be Amazon, कह रहा है क्या पूरा मिंत्रा अमेज़न हो सकता है। और, ये कौन सा केस है, सब नॉट का केस है ना, कि कुछ अमेज़न मिंत्रा नहीं है। तो सब नॉट के केस में रिवर्स में ऑल की पॉसिबिलिटी क्या होती है, सही होती है। क्या होती है, सही होती है। मतलब सही कौन सा हुआ आपका, दूसरा वाला। कौन सा सही हुआ आपका, दूसरा वाला। क्लियर है, डन डन, ओके। नेक्स्ट, ये वाला करके दिखाइए, ये वाला करके दिखाइए फटाफट। ये लास्ट क्वेश्चन है आज का, करके दिखाइए। ये लास्ट क्वेश्चन आज का, करके दिखाइए।
ये आज का लास्ट क्वेश्चन है, ये आज का लास्ट क्वेश्चन है, करेंगे। चलिए, ऑल स्प्रिंग यहां पर कह रहा है हैप्पी, नो हैप्पी जॉय। मैंने इसके बहुत सारे प्रैक्टिस क्वेश्चंस दिए पीडीएफ में, पीडीएफ कम्युनिटी में अपलोड हो जाएगी कल सुबह तक, क्योंकि अभी तो सब सो गए होंगे, ठीक है ना। नो हैप्पी यहां पर क्या जॉय, और यहां पर कह रहा है नो जॉय इज मार्च। और इस पर्टिकुलर सेशन के लास्ट में भी मैं लगा दूंगा, कमेंट सेक्शन में भी लगा दूंगा, ठीक है ना, परेशान मत होइए। आप क्वेश्चन सॉल्व करना। Some March can never be spring. अब देखो मार्च और स्प्रिंग कहाँ है, मार्च हमारा यहाँ है, स्प्रिंग यहाँ, तो कैसा रिलेशन है, अननोन रिलेशन। तो जब कह रहा है कि कुछ मार्च कभी भी स्प्रिंग नहीं हो सकते, पूछ लो जाके एक बार कि क्या कुछ मार्च स्प्रिंग हो सकते, तो इसने क्या बोला यहाँ पर, हाँ भाई हो सकते हैं, इसका मतलब ये क्या हो गया, गलत हो गया। क्यों, जब अननोन रिलेशन था तब जाके पूछा। अब देखो all spring can never be March, कह रहा है क्या कि पूरा स्प्रिंग कभी भी मार्च नहीं हो सकता, पूरा स्प्रिंग कभी भी मार्च नहीं हो सकता, ये क्या है, अननोन है। जाके पूछ लो तो पता क्या चला, हाँ हो सकता, मतलब ये फिर से क्या हो गया, गलत हो गया, क्या हो गया, गलत हो गया। आंसर क्या आ गया आपका यहाँ पर, डी आ गया। तो ये था हमारा complete syllogism. आई होप कि आपके पल्ले पड़ा होगा और एक वन शॉट में जो syllogism देने का तरीका था, है ना, ये काफी मजा आया आपको भी और हमें भी, ठीक है ना। तो जितने भी साथी हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं इस पर्टिकुलर कैंपेन में, हमारे एप्लीकेशन वाले कोर्सेज में, तो डेफिनेटली आप फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ आपको कंसेप्चुअल पार्ट पे ही काम कर रहे होते हैं हम लोग, ठीक है। तो आगे क्या है, बहुत कुछ आप लोग के लिए देखो क्वेश्चन है, क्वेश्चन ही क्वेश्चन है, सॉल्व करना, सॉल्व करना, बताना कैसा रहा कैसा नहीं रहा, ठीक है। बहुत सारे क्वेश्चन दिए मैंने। बाकी आप लोग हमारे पेड बैच के साथ जुड़ सकते हो, डबल वैलिडिटी ऑन महापैक। अच्छा लगा सेशन तो बिल्कुल आप एनरोल कर लेना जाकर के, ठीक है ना, जुड़ जाना शुभम सर के सारे बैच। मेरा जो कोर बैच है वो शिखर बैच है, ठीक है ना, आप उसके उससे फाउंडेशन पढ़ सकते हो, ठीक है। तो इस बैच को, मतलब किसी भी महापैक को और किसी भी लाइव क्लास जिसमें आपको जुड़ना है, आप इस कोड के जरिए बैंक, एसएससी, रेलवे किसी भी महापैक में जुड़ सकते हो डिस्काउंट के लिए। ये है महापैक आपका, देखो ये आपका बैंक पीओ के लिए है, ये बैंक आपका पीओ और क्लर्क के लिए है। इसमें क्या क्या मिलता है बच्चों, लाइव क्लासेस, सारी लाइव क्लास सारे फैकल्टी की, pre mains foundation, doubt room, video course, test series, e book, सब कुछ मिल रहा होता है, ठीक है। इस प्राइस से आपको कम प्राइस पड़ेगा जब आप यहां पर क्या लगाओगे, कोड Y261। एप्लीकेशन से लेना है adda247 की, लिंक दिया है कमेंट सेक्शन में, ठीक है ना। ये आपका जो महापैक प्लस है बच्चों, इसमें पीओ और क्लर्क के साथ साथ ग्रेड ए, ग्रेड बी और एसओ की एग्जामिनेशन भी कवर होंगे, live classes, video course, test series, e books, doubt section and all, ठीक है ना। डिस्काउंट अवेल करने के लिए सेम कोर्स।
क्लियर है? अड्डा का महापैक में आपको बैंक एसएससी रेलवे तीनों मिल रहा होगा, जो आपकी रिक्वायरमेंट है आप ले सकते हो। डबल वैलिडिटी आप लोग के लिए लाइव हो चुकी है। I hope कि आप बहुत दिन से वेट भी कर रहे थे डबल वैलिडिटी का, तो डबल वैलिडिटी आपके बीच यहाँ पर आ चुकी है मेरे भाई, ठीक है। और किसी भी बैच को, ये बैच हमारा आरबीआई असिस्टेंट का शुरू हो रहा है fast track revision batch twenty of October से, जिसमें आपको यहाँ पर सत्रह सौ से अधिक क्वेश्चंस आपको मिलने वाले हैं। और ये आपका आरबीआई टारगेट वाला बैच था, जो कि आपका कंप्लीट बैच है, टॉपिक वाइज कवर किया गया। अभी भी क्लासेस चल रही है, जो हो चुकी है वो रिकॉर्डेड फॉर्म में मिल जाएंगे। ये आरबीआई असिस्टेंट की टेस्ट सीरीज और आपका ई बुक है। किसी भी टेस्ट सीरीज और ई बुक को लेने के लिए किसी भी पर्टिकुलर बैंक एसएससी रेलवे आप कोड यूज कर सकते हैं Y two six one S मेरे भाई, ठीक है। सेशन अच्छा लगा सेशन में प्लीज पहले लाइक कर दीजिए यार, सबसे पहले सेशन को लाइक कर दीजिए। और कमेंट सेक्शन में मैं चाहूंगा कि जो मैंने होमवर्क दिया है वो आप आंसर जरूर लिखना, और आज का सेशन कैसा लगा वो प्लीज आप वहां पर कमेंट जरूर करना। वाओ लगा, कैसा लगा, प्लीज वहां पर कमेंट जरूर करिएगा, ठीक है ना। बाकी सक्सेस स्क्वाड आपका एसबीआई क्लर्क के लिए बैच शुरू हो चुका है, चल ही रहा है जबरदस्त तरीके से, है ना। तो आप लोग यहाँ चाहे तो उसमें ज्वाइन कर सकते हैं, अभी भी आपको डबल वैलिडिटी मिल रही है। तो thank you so much आज के लिए इतना ही, और I hope कि आपको मजा आया होगा। चैनल पे अगर नए हैं, ऐसे ही सेशंस आप चाहते हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, सेशन अच्छा लगा हो सेशन को लाइक कर दीजिएगा, ठीक है, और एक बार शेयर। जय हिंद, जय भारत। मेरी रोजाना सुबह क्लास यूट्यूब में होती है सुबह नौ बजे, आप लोग जुड़ सकते हैं। Thank you so much, have a good day.